Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से session में। हम लोग कर रहे हैं fast track taxation for CA intermediate May 23 और आज उसका पांचवा लेक्चर है। हम लोगों ने कल से capital gains स्टार्ट किया था और capital gains का आज दूसरा session है। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, आप लोग यहाँ पर मेरे बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है उसको यहाँ पर पढ़ सकते हैं। ये मेरा शेड्यूल है, मैं रोज रात को 9 बजे इसी यूट्यूब चैनल पर आकर आप लोगों के लिए ये fast track course conduct करता हूं। इससे रिलेटेड जितने भी नोट्स हैं वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपने सिर्फ ये fast track course वाले लेक्चर्स कर लिए और नोट्स में जितने क्वेश्चंस हैं तो आपका इनफ है। इसके अलावा अगर आप कुछ नहीं भी करते हो तो भी बहुत अच्छे से आप लोग CA Intermediate May 23 के एग्जाम्स को क्लियर कर सकते हैं, right? So uh, the date today is 20th of January 2023. So you have more than enough time to solve all the questions which I've given you in my notes. मैंने बहुत सारे questions आपको notes में दिए हुए हैं, तो आप लोग प्लीज उनको जरूर कर लीजिएगा। unacademy प्लस के वार्म अप बैच में नवंबर 23 और मई 23 स्टूडेंट्स के लिए मैं जीएसटी की क्लासेस कंडक्ट कर रहा हूं। वो बैच प्राइमरीली नवंबर 23 के लिए है, लेकिन ऑब्वियसली क्योंकि अभी नवंबर 23 से रिलेटेड अमेंडमेंट्स आई ही नहीं है, सरकार ने ही नहीं नोटिफाई किया है, तो हम लोग क्या ही पढ़ाएंगे। तो जो भी जीएसटी की क्लासेस वहां पर चल रही हैं वो प्राइमरीली मई 23 के लिए भी एप्लीकेबल है और मई 23 के लिए ही सबसे ज्यादा रेलिवेंट और अप टू डेट है। तो if you want to study GST in detail, वैसे मैं Fast Track course में भी लूंगा, after I finish the DT मैं Fast Track course में भी लूंगा, लेकिन अगर आप लोग आईडीटी का जीएसटी एकदम डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप unacademy प्लस का Subscription लेकर ये वार्म अप बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। नाउ इस वार्म अप बैच का Subscription, ये unacademy प्लस का Subscription कैसे लेना है वो मैं आप लोगों को इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। अभी हम लोग आगे चलते हैं। मई 23 के स्टूडेंट्स के लिए मैंने एक Strategy Session लिया था। अगर आप में थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है कि सिंगल ग्रुप देना चाहिए, बोथ ग्रुप देना चाहिए, कैसे प्रिपेयर करना चाहिए, कैसे रिविजन करना चाहिए वगैरह वगैरह, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Strategy Session का लिंक मिल जाएगा, आप उसको जरूर देखिएगा। ये पूरे के पूरे Fast Track की जो Playlist है वो भी प्रॉपरली बनी हुई है, जितने भी सेशंस अभी तक हुए हैं। तो अभी तक हम लोगों ने basics of taxation and general tax rates complete किया है, उसके बाद हम लोगों ने हाउस प्रॉपर्टी कंप्लीट किया है और अभी हम लोग capital gains पर आ चुके हैं और capital gains का आज ये दूसरा session है, राइट। तो आपको ये पूरी Playlist जितने भी सेशंस अभी तक हमारे हुए हुए हैं वो उसकी सारी की सारी आपको प्रॉपर एक Playlist मिल जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और जो भी मैं यहाँ पर स्लाइड्स यूज करता हूँ, जो भी क्वेश्चंस हैं जो यहाँ पर यूज करता हूँ, इसके अलावा और बहुत सारे क्वेश्चंस के नोट्स के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नोट्स वाले लिंक पर जब आप लोग जाओगे तो गूगल ड्राइव का पेज खुलेगा, वहां पर आपको एक एक्सेल शीट भी दिख जाएगी, एक स्प्रेडशीट दिख जाएगी जहां पर हमारे कोर्स का टेंटेटिव शेड्यूल मेंशन है। तो अगर मान लीजिए आपको ये सोचना है कि ये वाला चैप्टर कौन सी डेट पे शुरू होगा या ये, ये वाला चैप्टर कब होगा वगैरह वगैरह, कोई भी एक स्पेसिफिक चैप्टर से रिलेटेड आप डेट जानना चाहते हो तो आप उस शेड्यूल के थ्रू जान सकते हो। वो टेंटेटिव शेड्यूल है, एक आध लेक्चर ऊपर नीचे हो सकता है, but you'll get an approximate idea, right. चलो सर, let's start. हम लोगों ने कल income from capital gains करना शुरू कर दिया था, बहुत सारी चीजें हम लोगों ने की थी और आज से हम लोगों को कुछ स्पेशल केसेस के बारे में बात करनी है। तो ये सब हम लोगों ने कर लिया था।
रिवाइज प्लीज जरूर करते रहना। जितने भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पर करवा रहा हूँ, जितने स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जो पहले से देख रहे हैं उन लोगों को तो पता ही है, जो भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पर आपको करवा रहा हूँ वो कुछ कुछ क्वेश्चंस करवा रहा हूँ अपने नोट से, राइट। लेकिन इन क्वेश्चंस के बेसिस पर नोट्स के आगे पीछे के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे आप लोग कर सकते हो, राइट। तो सपोज मैंने यहाँ पर क्लास में क्वेश्चन नंबर सिक्स करवाया, फिर क्वेश्चन नंबर इलेवन करवाया, तो इसका मतलब क्वेश्चन नंबर्स वन टू इलेवन आप अपने आप से ट्राई कर सकते हो और वो सॉल्यूशंस के साथ नोट्स में मेंशन है, ठीक है। चलिए सर, तो ये सब भी हो गया। आज से हम लोगों को ये स्टार्ट करना है स्पेशल केसेस, और आज हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम ये सारे के सारे स्पेशल केसेस कंप्लीट कर लें, फिर कल से हम एग्जेम्पशंस में स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एग्जेम्पशंस capital gains का जो टॉपिक है उस पर स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले let's talk about the special case one which is about section 50 C, जो कि कहता है कि stamp duty value shall be treated as full value of consideration. तो मैं फटाफट से इसके पीछे का थोड़ा सा बैकग्राउंड आप लोगों को बताता हूं। तो क्या होता था, सपोज मैं एक प्रॉपर्टी, सपोज मैं, सपोज ये हूं मैं, सपोज ये हूं मैं, ठीक है, मुझे अपना मकान बेचना है, ठीक है, मुझे अपना मकान बेचना है, और आप, मैं अज्यूम कर लेता हूं, किसी भी एक स्टूडेंट का नाम मैं अज्यूम कर लेता हूं, ठीक है। तो रिया एक स्टूडेंट है यहाँ पर, कमेंट्स में रोज देखता हूं सबके, ठीक है, तो मैं सब, मैं किसी का भी नाम अज्यूम कर सकता हूं। तो रिया यहाँ पर एक स्टूडेंट है, तो उनका नाम मैंने अज्यूम कर लिया है, राइट। तो अभी क्या होता है कि जब भी आप प्रॉपर्टी बेचते हो, ठीक है, जब भी आप प्रॉपर्टी बेचते हो तो फिर आपको Capital Gains लगता है। ये तो हम लोगों ने कल की पूरी क्लास में देखा। मैंने कल आपको एक चीज और बताई थी, स्टैंप ड्यूटी वैल्यू, कि जब भी आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हो तो उस पर आपको स्टेट गवर्नमेंट को एक टैक्स देना होता है, that is known as a stamp duty, right. अब वो स्टैंप ड्यूटी कौन सी वैल्यू के ऊपर डिटरमिन की जाएगी, वो पहले ऐसा था कि जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट है, जो भी आपका अग्रीमेंट है, उस वैल्यू के ऊपर स्टैंप ड्यूटी डिटरमिन की जाएगी। लेकिन फिर लोगों ने चोरी कैसे करनी शुरू की, मैं आपको बताता हूं। तो सपोज एक प्रॉपर्टी है जिसकी वैल्यू है पांच लाख रुपए, ठीक है, जिसकी वैल्यू है पांच लाख रुपए। अब मैंने क्या किया, मैंने रिया को ये प्रॉपर्टी चार लाख रुपए में बेच दी। मैंने रिया को ये प्रॉपर्टी चार लाख रुपए में बेच दी। अब मैं सस्ते में क्यों बेचूंगा, मैं एक्चुअली सस्ते में नहीं बेच रहा हूं। चार लाख रुपए मैंने व्हाइट मनी में बेची और एक लाख रुपए मैंने इससे रिया से कैश ले लिया, राइट। तो इससे हुआ क्या, मैंने जब अपने यहाँ कैपिटल गेन कैलकुलेट किया तो मेरा फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन में क्या लूंगा, चार लाख लूंगा, ठीक है, और cost of acquisition, index cost of acquisition suppose मेरा एक लाख का था, तो मुझे कैपिटल गेन आया तीन लाख का, ठीक है, मेरे पास कैपिटल गेन कितना आया, तीन लाख का। तो अब जब मैं सरकार को Capital Gains पर टैक्स दूंगा तो मैं तीन लाख के ऊपर टैक्स निकाल के दूंगा, राइट। रिया ने अपनी बुक्स में दिखाया कि चार लाख की प्रॉपर्टी खरीदी, रिया ने अपनी बुक्स में दिखाया कि चार लाख की प्रॉपर्टी खरीदी। अब रिया जब स्टेट गवर्नमेंट को स्टैम्प ड्यूटी देगी तो वो चार लाख के ऊपर स्टैम्प ड्यूटी देगी, तो इससे सेंट्रल गवर्नमेंट का भी लॉस हो रहा है, स्टेट गवर्नमेंट का भी लॉस हो रहा है। सेंट्रल गवर्नमेंट को Capital Gains कम वैल्यू पर मिल रहा है और स्टेट गवर्नमेंट को स्टैंप ड्यूटी वैल्यू कम वैल्यू पर मिल रही है। तो इसके लिए एक कॉन्सेप्ट आया स्टैंप ड्यूटी वैल्यू का, एक सर्कल रेट का कॉन्सेप्ट आया, राइट। वो वैल्यू, वो कॉन्सेप्ट ये कहता है कि आप पांच लाख से कम तो बेच ही नहीं सकते, आप पांच लाख से कम बेच ही नहीं सकते। हर प्रॉपर्टी का, हर एरिया का, हर डिवीजन का एक सर्कल रेट फिक्स किया हुआ है, एक सर्कल रेट फिक्स किया हुआ है, जिसको हम लोग स्टैंप ड्यूटी वैल्यू भी कहते हैं, जिसको हम लोग स्टैंप ड्यूटी वैल्यू भी कहते हैं। तो यहाँ पर सरकार ने ये रूल बनाया कि अगर आप स्टैंप ड्यूटी वैल्यू से कम पर दिखा रहे हो कि हमने प्रॉपर्टी को बेची है, तब भी आपकी जो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन है उसको हम लोग 5 लाख ही मानेंगे, जिससे यहाँ पर आपका जो कैपिटल गेन है वो 4 लाख पर ही आए, तो सेंट्रल गवर्नमेंट को सेल, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई नुकसान ना हो, राइट। सिमिलरली रिया के केस में हम कहेंगे कि आपने प्रॉपर्टी 4 लाख में नहीं बल्कि आपने प्रॉपर्टी 5 लाख में खरीदी है, तो आप स्टैंप ड्यूटी 5 लाख के ऊपर कैलकुलेट करके हमको दीजिए, राइट। तो अब यहाँ पर यह बात हो गई कि अगर स्टैंप ड्यूटी वैल्यू आपकी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन से ज्यादा है तो फिर full value of consideration stamp duty value मान ली जाएगी। जैसे यहाँ पर बताया स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 5 लाख थी, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 4 लाख आप दिखा रहे थे, तो सरकार ने कहा नहीं नहीं हम 4 लाख नहीं मानेंगे, हम इसको 5 लाख रुपए की ही मानेंगे। उसके बाद कुछ और प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज आने लग गई कि कई बार प्रॉपर्टीज बिक नहीं पाती थी स्टैंप ड्यूटी वैल्यू के रेट पर, कई बार प्रॉपर्टीज वाकई स्टैंप ड्यूटी वैल्यू की, देखो ये तो चोरी बचाने के लिए किया, ठीक है, तो कई बार ऐसा होता था कि जेन्युइन केसेस होते थे जहाँ पर पार्टीज का इंटेंशन चोरी करने का नहीं होता था, तो वहाँ पर अगर स्टैंप ड्यूटी से कम वैल्यू पर मकान बिकता था तो दोनों पार्टीज को भी नुकसान होता था, क्योंकि बेचने वाली पार्टी को Capital Gains देना पड़ रहा था और खरीदने वाली पार्टी को स्टैंप ड्यूटी वैल्यू देनी पड़ रही थी, स्टैंप ड्यूटी देनी पड़ रही थी ज्यादा वैल्यू पर, बल्कि पैसा ना मिला है ना दिया गया है। तो जो जेन्युइन केसेस हैं उन चीजों को भी कंसिडर करते हुए सरकार ने कहा कि चलो एक काम ये करते हैं, अगर आपकी जो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू है, अगर आपकी जो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू है वो सेल कंसिडरेशन की, सेल कंसिडरेशन के 110% से ज्यादा है, अगर stamp duty value sale consideration के 110% से ज्यादा है तभी हम फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन को स्टैंप ड्यूटी वैल्यू मानेंगे, अदरवाइज आपकी जो सेल कंसिडरेशन है उसी को हम लोग फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मान लेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप इधर देखो तो यहाँ पर मैंने दिखाया कि सेल कंसिडरेशन इज व्हाट, 4 लाख रुपए। ठीक है, सेल कंसिडरेशन जितने में एक्चुअली माल बेचा गया, जितने में एक्चुअली प्रॉपर्टी बेची गई वो 4 लाख रुपए। अब आप 4 लाख का 110% करो तो कितना आता है, 4 लाख का 110% जब आप करोगे तो ये आएगा 4,40,000 रुपए, ये आएगा 4,40,000 रुपए। और प्रॉपर्टी की स्टैंप ड्यूटी वैल्यू कितनी है, 5 लाख है, 5 लाख इज ग्रेटर देन 4,40,000 रुपए, तो यहाँ पर फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन में 5 लाख ही माना जाएगा, राइट। लेकिन अगर मान लो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 5 लाख की नहीं होती, अगर मान लो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 4,30,000 की होती, अगर मान लो स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 4,30,000 की ही होती, ठीक है, तो 4,30,000 तो 4,40,000 से कम हो गया, ठीक है, तो फिर इस समय हम लोग फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन को 4 लाख ही मानेंगे।
जो आपकी सेल कंसिडरेशन आप दिखाना चाहते हो हम उसी को यहां पर मानेंगे, उसी को हम लोग फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मान लेंगे, राइट। तो अगर सेल कंसिडरेशन के 110% से ज्यादा है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, तभी आप स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मानो। मतलब 10% का बैंड आपको दिया हुआ है, ठीक है, आपको 10% का बैंड दिया हुआ है कि चलो सेल वैल्यू है उसके 10% के ऊपर भी अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जा रही है तब आप फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन को स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू मानो, अदरवाइज ठीक है हम आपका जो सेल कंसिडरेशन है उसी को मानते हुए चल लेंगे, राइट। तो दिस वाज अ कॉन्सेप्ट, यही था। In case of immovable property held as capital asset, if stamp duty value is greater than 110% of the consideration, then such stamp duty value shall be treated as full value of consideration, right? अब आइए क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 22 आ जाओ, देखो यहाँ पर Mister NISH10 acquired a house property for 3 lakh rupees. Fair market value as on 1st April 2001 is 10 lakh rupees. He sold the value to Mr. Nish SC on 10th December 2022 for 50 lakh rupees. Mr. Nish SC paid the stamp duty at the time of registration of the property 5 lakh rupees, that is 8%. ठीक है, स्टैम्प ड्यूटी मैंने आपको कल भी बताया था, आज भी बता रहा हूं कि स्टैम्प ड्यूटी जब आपको पे करनी होती है तो आपको वो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू पर पे करनी होती है, ठीक है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू पर पे करनी होती है। अब यहां पर अगर निश, निश एससी ने 5 लाख रुपए की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू पे की और ये बोला गया स्टैम्प ड्यूटी पे की 5 लाख रुपए की और ये बोला गया कि स्टैम्प ड्यूटी इज 8%, ठीक है, मतलब स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू क्या रही होगी, 5 लाख डिवाइडेड बाई 8%, ठीक है, कोई एक स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू रही होगी उसका 8% इज 5 लाख, तो x into 8% of x is 5 lakh, ठीक है, तो ये वाली बात हो जाती है। तो यहां पर पॉइंट, यहां पर अगर आपको स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू निकालनी है तो ये कैसे आएगी, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू आएगी आपकी 5 लाख डिवाइडेड बाई 8%, ठीक है, क्योंकि किसी का 8% इज दिस। कैलकुलेटर देवता को बुलाते हैं आज, तो ये आया आपका 5 lakh divided by 0.08, this is sixty two lakh fifty thousand, sixty two lakh fifty thousand, ठीक है। अब आप देखो प्रॉपर्टी बेची कितने में, प्रॉपर्टी बेची 50 लाख रुपए में, ये सेल कंसिडरेशन है, इसका 110% निकालो कितना आएगा, 55 लाख रुपए आएगा, ठीक है, इसका 110% 55 लाख रुपए आएगा, राइट। तो इसका 110% 55 लाख रुपए आया और जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है वो बासठ लाख पचास हजार रुपए आई। तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हम क्या मानेंगे, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हम मानेंगे बासठ लाख पचास हजार रुपए। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हम मानेंगे बासठ लाख पचास हजार रुपए, ठीक। Compute capital gains in the hands of NISH10 for previous year 22-23. Assume that NISH10 paid commission to the broker at the time of sale 1%. तो 1% का कमीशन भी लग गया था, राइट। अब आ जाओ, देखो यहां पर फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या होगी, higher of selling price, selling price is what, selling price, selling price is 50 lakh, तो सेलिंग प्राइस इज 50 लाख या तो 50 लाख, ठीक है, या फिर stamp duty value, stamp duty value is 5 lakh divided by 8%, तो ये आ जाता है बासठ लाख पचास हजार रुपए, ठीक है। अब यहां पर क्योंकि बासठ लाख पचास हजार रुपए इसके 55, इस, इसको ऐसे कर देता हूं, सेलिंग प्राइस को हटा दो आप, ऐसे कर दो 110% ऑफ सेलिंग प्राइस, ठीक है, या फिर इसको ऐसे रहने दो, रुको, Selling price if, इसको ऐसे लिख सकते हो आप लोग, if SDV, if SDV is less than or equal to 110% of selling price. ठीक है, ये मतलब हुआ इसका कि full value of consideration will be higher of selling price या stamp duty value. Selling price कब? अगर stamp duty value selling price के 110% से कम है या बराबर है, तभी तो सेलिंग प्राइस को आप फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मानोगे, अदरवाइज आप स्टैंप ड्यूटी वैल्यू को मान लोगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि स्टैंप ड्यूटी वैल्यू बासठ लाख पचास हजार रुपए की है, which is greater than 110% of 50 lakh rupees. Therefore the full value of consideration जो मानी जाएगी वो होगी स-, अ, बासठ लाख पचास हजार रुपए। ठीक है, उसके बाद ट्रांसफर एक्सपेंसेस यहाँ पर दिया हुआ है 1%। अब मेरे को एक बात लग-, बताओ, एकदम दिल से सोच के बताओ कि ये 1% किस पे कैलकुलेट करोगे, बासठ पचास पे कैलकुलेट करोगे या 50 लाख पर कैलकुलेट करोगे? ऑब्वियसली 50 लाख पर कैलकुलेट करोगे। ब्रोकर को तो उतना ही दोगे ना जितने की आपने एक्चुअल प्रॉपर्टी बेची। अब यहाँ पर आपने 50 लाख रुपए की प्रॉपर्टी बेची तो ब्रोकर को तो आप 1% का ही, अ, 1% ऑफ 50 लाख रुपीस दोगे ना। देखो बेची कितने में, बेची 50 लाख में, तो ब्रोकर को 1% ऑफ 50 लाख ही पे करोगे आप। तो 1% ऑफ 50 लाख कितना हो जाता है, 1% ऑफ 50 लाख इज 50,000 रुपीज। तो ये आ गई आपकी 62 लाख रुपए। ठीक है, अब cost of acquisition fair market value, uh, as on 1 April 2001 was 10 lakh rupees, तो उसी को वो मान लेंगे, उसी को हम लोग cost of, uh, consideration, uh, cost of acquisition मान लेंगे। तो 10 लाख into 331 divided by 100। ठीक है, यहाँ पर आपको uh, fair market value as on 1 April 2001 दी हुई है। इसका मतलब यही हो गया कि मतलब कॉमन सेंस लगाकर इसका मतलब यही होगा ना कि आप लोग, अ, ये प्रॉपर्टी खरीदी गई थी बिफोर 1 अप्रैल 2001, तभी तो फेयर मार्केट वैल्यू दी हुई है। अगर डेट नहीं दी हुई है, डेट ऑफ परचेज नहीं दिया हुआ है, तो हम लोगों को ये मान के चलना ही पड़ेगा। ठीक है, हम मान लेंगे। उसके बाद एक सेकेंड, हाँ, उसके बाद क्या होगा, बस अब बात खत्म। अब इसको आप कैलकुलेट कर लो। <clears throat> 10 lakh into 331 divided by 100, ये आता है 33 लाख 10,000, 33 लाख 10,000। तो टोटल कितना आ जाता है, 62 लाख माइनस 33 10,000, 28 लाख 90,000, 28 लाख 90,000 इज योर आंसर। ठीक है, अब देखो एक और प्रॉब्लम आती है कि एसडीवी कौन सी डेट की लेंगे, रजिस्ट्रेशन की डेट की या अग्रीमेंट की डेट की। ऐसा हो सकता है कि आज मैं आपसे अग्रीमेंट कर लूँ, ठीक है, आज मैं आपसे अग्रीमेंट कर लूँ कि इस प्रॉपर्टी को हम लोग बेचेंगे, और इस प्रॉपर्टी को बेचा तो सपोज हम लोगों ने बात की कि जो भी हम लोगों ने सपोज बात की कि 10 लाख रुपए में प्रॉपर्टी को बेचेंगे, और आज स्टैंप ड्यूटी वैल्यू क्या है, आज स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 9 लाख रुपए की है। ठीक, तो कोई पंगा नहीं है। अगर हमारी कंसिडरेशन जो अग्रीड है वही स्टैंप ड्यूटी वैल्यू से ज्यादा है तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। लेकिन अग्रीमेंट आज हुआ लेकिन सेल एग्जीक्यूट हुई 10 महीने बाद, ठीक है, सेल एग्जीक्यूट हुई 10 महीने बाद, मतलब रजिस्ट्रेशन, प्रॉपर्टी का जो रजिस्ट्रेशन का ट्रांसफर होता है वो 10 महीने बाद हुआ। 10 महीने बाद अगर हमारी प्रॉपर्टी की डील होगी तो फिर सेल कंसिडरेशन तो वही रहेगी ना, 10 लाख रुपीस। हमारा अग्रीमेंट आज हो चुका है 10 लाख रुपए में, राइट, हमारा अग्रीमेंट 10 लाख रुपए में हो चुका है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू क्या है, 9 लाख रुपए की है। अब अगर 10-11 महीने बाद जब भी डील होती है तब स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू बढ़कर 12 लाख रुपए हो जाती है। अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू बढ़कर 12 लाख रुपए हो जाती है तो सरकार तो ये बोलेगी कि स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 12 लाख की है, ठीक है, आप 10 लाख में प्रॉपर्टी बेच रहे हो, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 12 लाख की है, 12 लाख पर टैक्स दो। हम क्या बोलेंगे, अरे हमारा अग्रीमेंट तो 10 महीने पहले का था, 10 महीने पहले तो हमने कंसिडरेशन तय किया था 10 लाख रुपए, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 9 लाख रुपए की थी, ठीक है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 9 लाख रुपए की थी, तो हम तो 10 लाख पे ही टैक्स देंगे। तो अब यहां पर फिर से एक डिस्प्यूट आ जाएगा कि stamp duty value date of agreement की लेनी है जब 9 लाख की थी, इंटेंशन चोरी का बिल्कुल भी नहीं था, या stamp duty value date of registration की लेनी है जब stamp duty value consideration value से बढ़ गई है। तो फिर इसमें ऐसा डिसाइड किया गया कि अगर आपका चोरी का इंटेंशन नहीं है तो आप क्या करोगे, आप किसी को भी, देखो प्रॉपर्टी डीलिंग की बातें बहुत बड़ी बड़ी बातें होती हैं, ठीक है, इसमें ऐसा नहीं है कि चल मैं तेरे को बर्थडे की ट्रीट दूंगा, राइट। तो प्रॉपर्टी डीलिंग की बातें हैं, अगर मैं आपसे अग्रीमेंट कर रहा हूं और मैं ये कह रहा हूं कि हाँ ठीक है प्रॉपर्टी 10 महीने बाद खरीदेंगे या 11 महीने बाद खरीदेंगे, कोई भी अग्रीमेंट है, तो थोड़ा सा एडवांस मनी, टोकन मनी मेरे को मिल जाना चाहिए, राइट। तो सरकार ने कहा कि अगर जिस दिन आपका अग्रीमेंट हुआ, सपोज आज आपका अग्रीमेंट हुआ, आज आपने 10 लाख रुपए में अग्रीमेंट किया, राइट, और स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 9 लाख की चल रही है, तो अग्रीमेंट की डेट पर ही अगर थोड़ा सा भी पैसा आपके पास आ गया, अग्रीमेंट की डेट पर ही अगर थोड़ा सा भी पैसा आपके पास आ गया, तो हम मान लेंगे कि आपका चोरी का कोई इंटेंशन नहीं था, और फिर stamp duty value on the date of agreement को ही हम लोग कंसिडर करके चलेंगे, राइट। लेकिन अब ये जो थोड़ा सा पैसा है इसके लिए सरकार ने स्पेसिफाई किया है कि ये कैश में नहीं आना चाहिए, because there will be no proof then, right. Cash में नहीं आना चाहिए, ये आना चाहिए by any electronic mode of transfer, चाहे अकाउंट पे ही चेक हो, चाहे अकाउंट पे ही डिमांड ड्राफ्ट हो, चाहे यूपीआई हो, भीम हो, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सिस्टम वाला होना चाहिए। तो अगर आपने थोड़ा सा भी पैसा या पूरा पैसा डेट ऑफ अग्रीमेंट पे, या तो थोड़ा सा पैसा या तो पूरा पैसा अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम से या फिर अकाउंट पे डिमांड ड्राफ्ट, अकाउंट पे चेक से आपने किया, बेरर चेक नहीं, कई बार क्वेश्चंस में बेरर चेक लिखा रहता है तो बेरर चेक वाला कंसिडर नहीं किया जाएगा। अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे ही डिमांड ड्राफ्ट वगैरह से अगर आपने थोड़ा सा भी पैसा लिया तो हम मान लेंगे कि हाँ आपकी इंटेंशन चोरी की नहीं थी और आप यहां पर स्टैंप ड्यूटी वैल्यू वो कंसिडर कर सकते हो जो डेट ऑफ अग्रीमेंट वाली थी, ठीक है। तो इसको अब आप लोग पढ़ लेना, हम लोग आगे देखते हैं। दूसरा स्पेशल केस होता है सेक्शन 51 वाला। सेक्शन 51 कहता है एडवांस मनी फॉरफीटेड। अब इसमें क्या था, सेक्शन 51 पहले होता था फर्स्ट अप्रैल 2014 से, फर्स्ट अप्रैल 2014 से ये चीज ठीक कर दी गई। सेक्शन 51 में काफी सारी प्रॉब्लम्स थी, मैं आपको बताता हूं कि क्या प्रॉब्लम्स थी।
राइट। तो सपोज मेरे पास कोई प्रॉपर्टी है, मेरा आपके साथ प्रॉपर्टी बेचने का अग्रीमेंट हुआ, राइट। आपने मेरे को कुछ एडवांस मनी दे दिया, जैसा हम लोगों ने अभी बात की, एडवांस मनी आपने मेरे को दे दिया और उसके बाद आपने कहा यार मैं प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता। मैंने कहा ठीक है मैं एडवांस तो वापस नहीं कर रहा, आपने कहा ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब ये एडवांस मनी मेरे पास पड़ा हुआ है, राइट। अब इस पैसे को मैंने जब्त करके रखा हुआ है, राइट। अब अगर दो तीन साल बाद, अब अगर दो तीन साल बाद मैं फिर से इस प्रॉपर्टी को किसी और को बेचना चाहता हूं, तो सेक्शन 51 ये कहता था कि जो आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लोगे ना, उसमें जो आपने दो साल पहले एडवांस मनी फोरफिट किया था उसको माइनस कर लो, ठीक है। नंबर से समझाते हैं तो और क्लैरिटी के साथ समझ में आएगा। नंबर्स में क्या है कि सपोज आज मैंने पचास हजार रुपए का एडवांस मनी फोरफिट किया, ठीक है। मकान का की जो वैल्यू थी वो, मकान को जो मैंने खरीदा था तीन लाख रुपए में, मकान को मैंने खरीदा था तीन लाख रुपए में, आज आपसे पचास लाख, पचास हजार रुपए मैंने फोरफिट करके रख लिया, मतलब जब्त करके रख लिया। आपके साथ अग्रीमेंट हुआ, आपने पचास हजार रुपए दे दिए, वो अग्रीमेंट सक्सेसफुल नहीं हो पाया, पचास हजार रुपए मैंने फोरफिट करके रख लिया। अब दो साल बाद, दो साल बाद मेरे, मेरा किसी और के साथ अग्रीमेंट हुआ दस लाख की प्रॉपर्टी में, दस लाख रुपए में प्रॉपर्टी बेचने का, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन तो दस लाख रुपए का होगा ही होगा, ठीक है, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। इसमें सेक्शन 51 क्या कहता है? सेक्शन 51 कहता है कि कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में आप तीन लाख में से पचास लाख माइनस कर लो, ठीक है। तीन लाख की आपकी कॉस्ट थी, तीन लाख में से ये जो पचास हजार रुपए आपने फोरफिट किया था इसको माइनस कर लो और फिर इसकी इंडेक्सेशन करो, ठीक है, फिर से इसकी इंडेक्सेशन करो। तो this was, this was very illogical, ठीक है, this was very very illogical, क्योंकि आपको जिस साल पचास हजार रुपए मिला उस साल कोई टैक्सेबिलिटी नहीं हुई, ठीक है, उस साल कोई भी टैक्सेबिलिटी नहीं हुई। कायदे से तो पचास हजार रुपए की टैक्सेबिलिटी उसी साल होनी चाहिए जिस साल ये आपको पैसा मिला, ठीक, पहली प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम इसमें क्या हुई कि ये जो तीन लाख रुपए है, इस, ये किसी और दिन की वैल्यू थी तीन लाख रुपए, ये पचास हजार रुपए किसी और दिन की वैल्यू है, तो दोनों को आप एट पार लाकर उसके बाद इंडेक्सेशन कैसे कर सकते हो, ठीक है। या तो आप तीन लाख को इस वैल्यू के अकॉर्डिंग लाते, तीन लाख की इंडेक्सेशन करके आप यहां तक लाते, फिर इस पचास हजार को यहां से माइनस करते और उसके बाद फिर आप इंडेक्सेशन करके आज की तारीख तक लाते और फिर आप माइनस करते, ठीक है। मतलब टाइम वैल्यू ऑफ मनी तो हम लोगों ने पढ़ा है ना, तो ये अगर कई साल पहले का है, ये अभी दो साल पहले का है, तो ये दोनों सेम पेज पर थोड़ी है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी के कॉन्सेप्ट को पूरी तरह से इग्नोर किया गया है यहां पर, ठीक है। तीसरी एक प्रॉब्लम यहां पर और थी, तीसरी एक प्रॉब्लम यहां पर और थी, वो अभी हम लोग थोड़ी देर में बात करेंगे, ठीक है। तो दो मेजर प्रॉब्लम्स मैंने आप लोगों को बताई सेक्शन 51 के साथ, राइट। फर्स्ट अप्रैल 2014 से इस प्रॉब्लम को एकदम सॉर्ट आउट कर दिया गया कि फर्स्ट अप्रैल 2014 के बाद जिस साल भी आप ये एडवांस मनी फोरफिट करते हो उस साल ये एडवांस मनी आईएफओएस में टैक्सेबल हो जाएगा, यानी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये एकदम लॉजिकल होगा कि ठीक है भाई, जिस साल आपको ये पैसा मिला, और ये पैसा किस लिए मिला है, क्या सैलरी मिली है? नहीं। क्या मकान को रेंट पर रखने से रेंट मिला है? नहीं। क्या ये आपका बिजनेस है? नहीं। क्या कोई कैपिटल एसेट बेचकर मिला है? नहीं। चारों हेड्स बाहर हो गए, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज बचता है। ये पचास हजार रुपए का जो आपने एडवांस मनी फॉरफिट किया, ये इस पर आपको इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर टैक्स देना पड़ेगा जिस साल आपको ये पैसा मिला और आपने इसको फॉरफिट किया। ठीक है, अब देखो, ये देखो जी, बस काम खत्म। यहां पर क्या है, if any advance money is forfeited before first April 2014 then it shall be reduced from cost of asset if asset is acquired on or after 1st April 2001, FMV as on 1st April 2001 if asset is acquired before 1st April 2001। तो ये तो सेम चीज हो गई, अगर आपने 1st अप्रैल 2001 के बाद एक्वायर किया था एसेट तो कॉस्ट से माइनस होगा, और अगर आपने 1st अप्रैल 2001 के पहले एक्वायर किया था तो जो भी एफएमवी थी 1st अप्रैल 2001 को उसमें से माइनस होगा। आज भी, आज भी अगर आपने कोई एडवांस मनी फॉरफिट किया है बिफोर 1 अप्रैल 2014, ठीक है, 1 अप्रैल 2014 से पहले अगर आपने कोई भी एडवांस मनी फॉरफिट किया है तो आज भी आप उसको कॉस्ट में से माइनस ही करोगे। लेकिन अगर 1 अप्रैल 2014 के बाद कोई एडवांस मनी फॉरफिट हुआ है तो उसका टैक्सेबिलिटी उसी साल में आईएफओएस में हो जाएगी। डब्ल्यूडीवी से होगा in case of depreciable asset, इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। Note, advance money forfeited by previous owner shall not be reduced. ठीक है, this is a third limitation of section 51। Previous owner वाला पैसा रिड्यूस नहीं किया जा सकता। इसका लेकिन मतलब क्या है वो मैं अभी आपको थोड़ी देर में समझाऊंगा। ठीक है, देखो इधर, अब इसके बाद 1 अप्रैल 2014 के बाद आईएफओएस के अंदर एक 56 टू 9 सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया, जिसने बस इतना सा बोला कि अगर आपने किसी भी साल एडवांस मनी लिया और उसको फॉरफिट किया तो जिस साल आपने उसको फॉरफिट किया उसी साल की टैक्सेबिलिटी हो जाएगी। ठीक, अब देखो ये वाला क्वेश्चन करते हैं तो आपको थोड़ी और क्लैरिटी के साथ चीजें समझ में आएंगी। देखो जी, Mister NISH10 acquired a house property in the previous year 1-2 for 6 lakh rupees. During the previous year 6-7, he entered into an agreement for of sale of property with Mr. Anshul and received an advance of 1,40,000 rupees. तो मैंने प्रीवियस ईयर 1-2 में 6 लाख की प्रॉपर्टी खरीदी, मैंने प्रीवियस ईयर 6-7 में अंशुल सर के साथ अग्रीमेंट किया और उन्होंने 1,40,000 रुपए दे दिया। Mister Anshul did not pay the balance amount, so Mister NISH10 forfeited the amount in the previous year 6-7. अब अंशुल सर ने इतना पैसा कमाने के बावजूद मुझे बाकी का पैसा नहीं दिया, तो मैंने भी बोल दिया कि ठीक है मैं 1,40,000 रुपए वापस नहीं कर रहा। ठीक है, again Mister NISH10 entered into agreement of sale with Mister Akhilesh. तो अखिलेश सर के साथ मेरा फिर से अग्रीमेंट हुआ 16 जुलाई 2021 में, यानी फाइनेंशियल ईयर 21-22 में, एंड रिसीव्ड एडवांस ऑफ 90,000 रुपए। अखिलेश सर ने मेरे को 90,000 रुपए दे दिए। Mister Akhilesh did not remit the balance amount, so NISH10 forfeited the advance. बताओ, अखिलेश सर ने भी इतना पैसा कमाने के बाद मेरे को बाकी का पैसा नहीं दिया, तो मैंने ये 90,000 भी जब्त कर दिया। फाइनली।
Mister NISH10 sold the property to Mrs Charu. ओ हो हो हो, ओ हो हो हो, ओ हो हो, ठीक है। Finally Mister NISH10 sold the property to Mister Charu on 14 January 23, 14 जनवरी 23, अभी 6 दिन पहले की बात है, ठीक है। For 80 lakh rupees, for 80 lakh rupees, calculate capital gain income from other sources, calculate capital gain and income from other sources for Mister NISH10. अब मेरी बात जरा ध्यान से सुनना, ठीक है। क्या बात है कि ये जो 1,40,000 रुपए है, ये जो 1,40,000 रुपए है, ये माइनस होगा अभी भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से। Why? Because this was forfeited before two thousand, first April 2014. लेकिन ये जो 90,000 रुपए मैंने फोरफिट किया अखिलेश सर से, this will be taxable under IFOS, ठीक है। आ जाओ इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो full value of consideration 80 lakh rupees, बिका तो अल्टीमेटली चारू का ही था, तो बिका 80 लाख रुपीस का, ठीक है, बिका आपका 80 लाख रुपीस का। ट्रांसफर एक्सपेंसेस कुछ थे नहीं, तो यहां पर आपका 80 लाख रुपीस का आ जाएगा, राइट। अब देखो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है 6 लाख रुपए की, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है 6 लाख रुपए की, लेकिन इसमें से 1,40,000 रुपए मुझे माइनस करना पड़ेगा because this was forfeited by me before first April 2014। तो आई विल रिड्यूस दिस 1,40,000 रुपए, ठीक है, और उसके बाद मैं इंडेक्सिंग करूंगा। तो indexing 331 divided by previous year 1 2 के लिए 100, ठीक है, 331 डिवाइडेड बाय 100। अब आ जाओ बस इसको सॉल्व किया जाए। तो ये हो गया 6 लाख माइनस 1,40,000 इंटू 331 डिवाइडेड बाय 100, कितना आता है ये 1522,600, क्या है आपका 1522,600। तो Capital Gains कितना आ गया, Capital Gains में एम प्लस और फिर 80 lakh minus MRC is equal to ये हो गया 6477,400, 6477,400, ठीक है। ये आ गए आपके Capital Gains. आईएफओएस के बारे में अगर हम लोग बात करें तो advance money forfeited Akhilesh sir से 90,000 का था, तो ये 90,000 आईएफओएस में टैक्सेबल हो जाएगा। कौन से ईयर में टैक्सेबल होगा? ये होगा फाइनेंशियल ईयर 21-22 में, प्रीवियस ईयर 21-22 में, ठीक है। प्रीवियस ईयर लिख देता हूं इसको, प्रीवियस ईयर 21-22, ठीक है। और ये कैपिटल गेन जो है ये प्रीवियस ईयर 22-23, ठीक है। ये जो क्या, ये जो वो है ये प्रीवियस ईयर 21-22 में होगा। एडवांस मनी अखिलेश सर से 90,000 का कब फोरफिट किया? प्रीवियस ईयर 21-22 में फोरफिट किया ना, तो प्रीवियस ईयर 21-22 में ये 90,000 मेरा टैक्सेबल हो जाएगा अंडर आईएफओएस, राइट। और प्रीवियस ईयर 22-23 में मेरा Capital Gains यहां पर निकलकर आ जाएगा। आई एम श्योर सबको समझ में आ गया। बोलो निश्चित फॉरएवर, बोलो निश्चित फॉरएवर। रिकॉर्डिंग बढ़िया चल रही है? हाँ रिकॉर्डिंग बढ़िया चल रही है, चलो ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट।
नेक्स्ट आता है हमारा special case number 3, section 47, transactions not regarded as transfer. ठीक है, कुछ ट्रांजैक्शंस ऐसे होते हैं जिनको लॉ ने स्पेसिफिकली बोला है कि इसको हम लोग ट्रांसफर नहीं मानेंगे। कौन-कौन से ट्रांजैक्शंस होते हैं, आपको एकदम दिल से फील आएगी कि हाँ यार सही बात है, इनको ट्रा-, ट्रांसफर नहीं मान के टैक्स, टैक्स नहीं लगाना चाहिए। तो आज देखो, सबसे पहला distribution of capital asset by an HUF to the members on partition. अगर कोई हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है उसका पार्टीशन हो जाता है तो जो भी मेंबर्स को, अ, डिस्ट्रीब्यूशन होता है एचयूएफ के एसेट्स का, उसको ट्रांसफर नहीं माना जाता है। ठीक है, transfer of capital asset under gift, will, inheritance. अगर मैं किसी को गिफ्ट देता हूं तो उसको ट्रांसफर नहीं माना जाता क्योंकि कंसिडरेशन ही नहीं है। ठीक है, तो अगर मैंने किसी को गिफ्ट दिया तो उसको ट्रांसफर नहीं माना जाएगा। विल, विल मतलब वसीहत। अगर किसी की डेथ होने के बाद उसके लीगल एयर्स को प्रॉपर्टी वसीहत के हिसाब से मिलती है तो भी उसको नहीं माना जाता, ट्रांसफर नहीं माना जाता। And the same is with inheritance. हमारी पूर्वजों की जमीन रखी हुई है तो वो इनहेरिटेंस अगर है तो फिर उसको भी ट्रांसफर नहीं माना जाता है। यहां पर सिर्फ एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन ये है कि अगर आपको ईसॉप्स में कहीं पर शेयर्स अलॉट हुए थे, ठीक है, सपोज मेरे को unacademy के ईसॉप्स मिले, ESOPs are, ESOPs is employee stock options plan, right. तो अगर मेरे को unacademy से ईसॉप्स मिले, गिफ्ट में मिले थे, ठीक है, और मैंने उसके बाद ये ईसॉप्स को ट्रांसफर किया, ये मैंने ईसॉप्स को ट्रांसफर किया विदाउट कंसिडरेशन भी अगर कर दिया तो भी इसको हम लोग मानेंगे, इसको हम लोग ट्रांसफर मानेंगे। So if shares allotted under ESOPs are gifted to someone, then it is treated as transfer and capital gain is applicable. For computation of capital gain, FMV as on date of gift is treated as full value of consideration. ठीक है, तो यहां पर जो भी ईसॉप्स की जो भी वैल्यू होगी उस दिन, फेयर मार्केट वैल्यू जो भी होगी, उसी को हम मान लेंगे फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन और उसी के हिसाब से capital gains कैलकुलेट करेंगे। ठीक, transfer of capital assets by holding company to 100% subsidiary company and subsidiary company should be Indian company. तो यहां पर अगर कोई होल्डिंग कंपनी अपनी 100% सब्सिडियरी कंपनी को ट्रांसफर कर रही है जो कि इंडिया की होनी चाहिए तो उसको भी ट्रांसफर नहीं माना जाता। And of course vice versa, अगर कोई 100% सब्सिडियरी कंपनी अपनी होल्डिंग कंपनी को कोई भी कैपिटल एसेट ट्रांसफर कर रही है, इंडिया में होनी चाहिए, तो उसको भी ट्रांसफर नहीं माना जाता है। इन चारों ही केसेस में, इन चारों ही केसेस में cost of acquisition will be the cost to previous owner. तो अभी देखो प्रीवियस ओनर का कॉन्सेप्ट यहां पर क्या समझ में आता है। मेरे पास अगर कोई प्रॉपर्टी है, मैं सपोज आपको वो प्रॉपर्टी गिफ्ट कर देता हूं, तो you will be the present owner, I will be the previous owner. ठीक है, you will be the present owner, I will be the previous owner. अब देखो जो हमने अभी थोड़ी देर पहले सेक्शन 51 पढ़ा उसकी एक और लिमिटेशन, जो थर्ड लिमिटेशन मैंने कहा था कि थोड़ी देर में बताऊंगा, वो ये है कि सपोज मेरे पास कोई प्रॉपर्टी है, ठीक है, अंशुल सर के साथ अग्रीमेंट हुआ, डील करने, वो सेल करने का डील हुआ और 1,40,000 रुपए मैंने फोरफिट कर लिया, ठीक है, 1,40,000 रुपए मैंने फोरफिट कर लिया। फोरफिट करने के बाद मैंने प्रॉपर्टी आपको गिफ्ट दे दी, बेची नहीं, आपको प्रॉपर्टी गिफ्ट दे दी, राइट। तो अभी आपके लिए भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन वही मानी जाएगी जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मेरे लिए मानी गई थी। तो मेरे लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कौन सी थी? वही 6 लाख रुपए जब मैंने प्रॉपर्टी खरीदी थी, पिछले वाले क्वेश्चन से लिंक करके आपको बता रहा हूं, ठीक है, मैंने प्रॉपर्टी 6 लाख में खरीदी थी। तो अगर मैंने ये प्रॉपर्टी आपको गिफ्ट कर दी तो जब आप बेचोगे कभी, आप भी तो कभी बेचोगे इसको, तो आप जब बेचोगे तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में निल मान लोगे, तब तो कितनी बड़ी नुकसान हो जाएगा, कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि पूरा का पूरा जितने में प्रॉपर्टी बिकी उस पूरे पर आपको टैक्स देना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पर सरकार ने कहा कि आपके लिए, आपको मिली तो फ्री में क्योंकि मैंने आपको गिफ्ट दे दी, लेकिन आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या मानोगे, वही कॉस्ट मानोगे जो प्रीवियस ओनर की कॉस्ट थी, ठीक है। लेकिन अब प्रीवियस ओनर ने एडवांस मनी फोरफिट भी तो किया था एक लाख चालीस हजार रुपए का, तो आपको कायदे से जब कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है तो आपका भी कायदे से ये होना चाहिए ना six lakh minus one lakh forty thousand rupees होना चाहिए, पर ये नहीं होता है, ठीक है। तो यही चीज यहाँ पर लिखी हुई है कि advance money forfeited by the previous owner shall not be reduced. Section 51 की लैंग्वेज कुछ इस प्रकार की थी जहाँ पर यह साफ-साफ समझ में आ रहा था कि जो भी प्रेजेंट असेसी है अगर उसने एडवांस मनी फोरफिट किया है तो सिर्फ उसी को रिड्यूस करने के लिए मिलेगा, प्रीवियस ओनर ने अगर कुछ एडवांस मनी फोरफिट किया था तो वो आपको रिड्यूस करने को नहीं मिलेगा, ठीक है। चलो आ जाओ, अब हम लोग आगे देखते हैं। तो इस केस में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या मानी जाएगी, कॉस्ट टू प्रीवियस ओनर, तो जो पिछले ओनर की कॉस्ट थी वही आपकी भी कॉस्ट हो जाएगी। कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट क्या होगा, incurred by previous owner and present owner shall be considered. तो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट आप क्या मानोगे, जो प्रीवियस ओनर ने इनकर की वो भी मानी जाएगी, जो आप इनकर करोगे वो भी मानी जाएगी। Period of holding, period of holding of previous owner and present owner shall be considered, ठीक है। तो पीरियड ऑफ होल्डिंग भी माना जाएगा। सपोज मेरे पास प्रॉपर्टी 2001-2 से है, मैंने आपको प्रॉपर्टी 7-8 में गिफ्ट की, तो मान लिया जाएगा कि आपके पास भी वो प्रॉपर्टी 1-2 से ही है, ठीक है। ऑब्वियसली जब कॉस्ट आप प्रीवियस ओनर की मान रहे हो, इन इंप्रूवमेंट भी आप प्रीवियस ओनर का भी मान रहे हो, तो पीरियड ऑफ होल्डिंग भी इन, प्रीवियस ओनर वाले होल्डिंग को भी माना जाएगा कि वो आप ही के पास था, ठीक है। एक तरह से प्रीवियस ओनर की एग्जिस्टेंस एकदम ही हट गई ना, एक तरह से प्रीवियस ओनर की एग्जिस्टेंस एकदम हट गई। कॉस्ट प्रीवियस ओनर वाली मानी जाएगी, इंप्रूवमेंट वो भी माना जाएगा जो प्रीवियस ओनर ने कराया, पीरियड ऑफ होल्डिंग वो भी माना जाएगा जो, अ, प्रीवियस ओनर के पास था। तो अब बताओ, जब कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन, जब आप लोग इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालोगे तो कॉस्ट को लेके ऊपर तो कर दोगे index of the year of transfer divided by, divided by में कौन सा वाला इंडेक्स लोगे, जिस साल आपको गिफ्ट मिला या प्रीवियस ओनर ने जिस साल कॉस्ट को अक्वायर किया था, इस एसेट को अक्वायर किया था। ऑब्वियसली प्रीवियस ईयर ने जिस दिन उस एसेट को अक्वायर किया था। आप सभी कुछ प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ओनर के हिसाब से ले रहे हो, तो जो इन्फ्लेशन इंडेक्स है वो भी आप प्रीवियस ओनर के हिसाब से लोगे, ठीक है ना। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या हो गया, index of the year of transfer upon index of the year in which the previous owner acquired such asset, ठीक है। ये कितनी ऑब्वियस सी चीज थी, लेकिन फिर भी इसके लिए बॉम्बे हाईकोर्ट के पास जाकर मुकदमा लड़ा गया और बॉम्बे हाईकोर्ट ने फिर इसका जजमेंट दिया था। Benefit of FMV as on 1 April 2001 will be available. Obviously जब सभी कुछ प्रीवियस ओनर का माना जा रहा है तो मान लो प्रीवियस ओनर ने ये प्रॉपर्टी 1 अप्रैल 2001 से पहले खरीदी थी और उसके बाद आपको गिफ्ट दे दी, तो अब आप भी तो बोलोगे यार फिर कॉस्ट क्यों, एफएमवी एज ऑन 1 अप्रैल 2001 माना जाएगा। सरकार कहती है ओके बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आइए सर क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं। मई 2011 में ये वाला क्वेश्चन आया था, थोड़े बहुत उसमें चेंजेस करके यहाँ पर आपके सामने एक क्वेश्चन प्रेजेंट किया गया है। काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन और बहुत मजा आप लोगों को आएगा, काफी सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी इस वाले क्वेश्चन से।
देखो, Mr. Rakesh purchased a house property on 14th April 1999 before 1st April 2001 for 1,05,000 rupees. He entered into an agreement with Mr. B for the sale of house on 15th September 2002, तो financial year 23, and received an advance of 25,000 rupees. However, since Mr. B did not remit the balance amount, Mr. Rakesh forfeited the advance. तो ये 25,000 रुपए का एडवांस forfeit हो गया। Later on, he gifted the house property to his friend Mr. A on 15th June 2006. Right? तो प्रीवियस ईयर 6-7 में इसने इस प्रॉपर्टी को गिफ्ट कर दिया। अब प्रीवियस ओनर कौन हुआ? प्रीवियस ओनर हुआ राकेश। प्रेजेंट ओनर कौन हुआ? प्रेजेंट ओनर हुआ मिस्टर ए। प्रेजेंट ओनर हो गया मिस्टर ए, जिसके पास गिफ्ट मिलने के बाद प्रॉपर्टी है। Following renovations were carried out by Mr. Rakesh and Mr. A to the house property. Mr. Rakesh और मिस्टर ए ने क्या क्या इंप्रूवमेंट्स किए वो यहाँ पर दिए हुए हैं आपको। मिस्टर राकेश ने फाइनेंशियल ईयर 2000-2001 में 10,000 रुपए का कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट इनकर किया, तो इसको तो इग्नोर करेंगे क्योंकि financial year 2000-2001 is before 1 April 2001, तो any improvement incurred before 1 April 2001 has to be ignored. Mister Rakesh ने फाइनेंशियल ईयर 3-4 में इंप्रूवमेंट किया 50,000 रुपए का, इसको कंसिडर किया जाएगा। और मिस्टर ए ने फाइनेंशियल ईयर 13-14 में 1,90,000 रुपए की इंप्रूवमेंट वाली कॉस्ट इनकर की, इसको भी हम लोग कंसिडर बिल्कुल करेंगे। आगे देखो, The fair market value as on 1st April 2001 is 1,50,000 rupees and stamp duty value as on 1st April 2001 is 1,40,000 rupees. तो यहां पर ये 1 मिस हो गया है, ठीक है। तो 1st अप्रैल 2001 को फेयर मार्केट वैल्यू 1.5 लाख थी और स्टैंप ड्यूटी वैल्यू 1,40,000 थी। कल ही हम लोगों ने पढ़ा था कि fair market value can not exceed the stamp duty value as on 1 April 2001, ठीक है। तो अब बेचते समय जो हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कंसिडर करेंगे वो क्या करेंगे, 150 करेंगे, 140 करेंगे? 140 करेंगे। यहां पर वो 10% वाला सीन नहीं है, ठीक है। 10% वाला सीन आता है सेल कंसिडरेशन के टाइम पर, जिस दिन बेचा उस दिन की स्टैंप ड्यूटी वैल्यू अगर सेल कंसिडरेशन के 110% से ज्यादा है तब आप फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन को स्टैंप ड्यूटी वैल्यू मानोगे, ठीक है। लेकिन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन अगर आपकी 1 अप्रैल 2001 से पहले की है, अगर एक्विजिशन आपकी 1 अप्रैल 2001 से पहले की है तो 1 अप्रैल 2001 को आपको ये देखना होगा कि फेयर मार्केट वैल्यू क्या थी। लेकिन अगर 1 अप्रैल 2001 की को आपको स्टैंप ड्यूटी वैल्यू भी दी हुई है तो फेयर मार्केट वैल्यू उससे ज्यादा नहीं हो सकती है, ठीक है। अब यहां पर कॉस्ट कितनी थी, यहां पर कॉस्ट थी 1,05,000 रुपए की, ठीक है। यहाँ फेयर मार्केट वैल्यू क्या है, फेयर मार्केट वैल्यू 1,50,000 रुपए। तो ऑब्वियसली हम क्या मानेंगे, 1,50,000 रुपए मानेंगे। लेकिन क्योंकि fair market value stamp duty से भी ज्यादा है इसलिए हम, अ, स-, जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है उसको 1,40,000 रुपए मानेंगे, बिकॉज स्टैंप ड्यूटी ही मानी जाएगी, ठीक है। तो it's a very comprehensive question, काफी सारी चीजें इसमें कवर हो रही हैं। Mr. A entered into an agreement with Mr. C for sale of property on 1st June 2022, यानी financial year 22-23, and received an advance of 80,000 rupees. The said amount was forfeited by Mr. A since Mr. C could not fulfill the terms of the agreement. ठीक है, तो अब ये जो 80,000 रुपए का forfeit हुआ है ये कहां पर जाएगा? ये IFOS में टैक्सेबल होगा in the financial year 22-23। क्यों? क्योंकि ये वाला 80,000 रुपए 1 अप्रैल 2014 के बाद, अ, forfeit हुआ है।
Finally, the house was sold by Mr. A to Mr. Sanjay on 2nd January 2023 for a consideration of 25 lakh रुपए. Compute the capital gains chargeable to tax in the hands of Mr. A for the assessment year 23-24. आपको बाकी सारे सालों के कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडिसेस यहाँ पर दिए हुए हैं, राइट? तो काफी इंटरेस्टिंग और कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन है, यहाँ पर सब कुछ आपको मिल जाएगा। प्रीवियस ओनर ने भी कुछ पैसा फोरफिट किया हुआ है, प्रेजेंट ओनर ने भी कुछ पैसा फोरफिट किया हुआ है, तो काफी कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आ जाता है, राइट? तो अल्टीमेटली मकान बिका किसको? अल्टीमेटली मकान संजय को बिका 25 लाख रुपए में, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन तो 25 लाख रुपए आपकी आ ही जाएगी, ठीक। ट्रांसफर एक्सपेंसेस कुछ नहीं, तो 25 लाख रुपए आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आ गया है। Now indexed cost of acquisition में आप ये लोगे 1,40,000 रुपए, इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में आप 1,40,000 रुपए लोगे, ठीक है। अब बताओ मेरे को एक बात, इस 1,40,000 रुपए में से क्या आप ये 25,000 रुपए का जो एडवांस फोरफिट किया था इसको माइनस करोगे? नहीं। क्यों? भले ये फर्स्ट अप्रैल 2014 से पहले लिया गया था और फोरफिट किया गया था, फिर भी ये माइनस इसीलिए नहीं होगा क्योंकि ये वाला पैसा मिस्टर राकेश ने फोरफिट किया था, प्रीवियस ओनर ने फोरफिट किया था, प्रेजेंट ओनर मिस्टर ए ने फोरफिट नहीं किया था। अगर प्रेजेंट ओनर मिस्टर ए ने फोरफिट किया होता ये 25,000, तब हम यहां पर से 1,40,000 में से 25,000 को माइनस जरूर करते, ठीक है। तो प्रीवियस ओनर वाला जो एडवांस मनी फोरफिटेड था वो यहां से माइनस नहीं होगा, तो बस into three hundred and thirty one divided by hundred, ठीक है, डिवाइडेड बाय 100, फर्स्ट अप्रैल 2001 वाला 100 मानेंगे, ठीक है। तो अब ये हो गया 1,40,000 इंटू 331, 1,40,000 इंटू 331 डिवाइडेड बाय 100, कितना आता है ये? Four sixty three, four lakh sixty three thousand four hundred आ जाता है, फोर सिक्सटी थ्री फोर हंड्रेड, ठीक है। अब देखो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट में देखें तो राकेश ने जो 2000 2001 में इंप्रूवमेंट किया था इसको आप इग्नोर करोगे क्योंकि ये फर्स्ट अप्रैल 2001 से पहले वाला है। ये जो 2003-4 में इंप्रूवमेंट किया था 50,000 रुपए का, इसको आप कंसिडर करोगे। तो यहां पर इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में राकेश वाला 50,000 का 331 डिवाइडेड बाय किस साल इंप्रूवमेंट कराया था, 2003-4 में इंप्रूवमेंट करवाया था, और 2003-4 का जो कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स है वो है 109, वो है 109, ठीक है। तो ये आया आपका 50,000 इंटू 331 बाई 109, ये हो गया 151,835, 151,835, ठीक है, 151,835 हो गया। उसके बाद और क्या इंप्रूवमेंट करवाया, 2013-14 में 1,90,000 का इंप्रूवमेंट करवाया मिस्टर ए ने, तो एक लाख नब्बे हजार, एक लाख नब्बे हजार into three thirty one divided by A का कब लगाया, 2013-14 में। 2013-14 का जो कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स है वो है 220, 220, ठीक, तो ये हो गया एक लाख नब्बे हजार into three thirty one by दो सौ, ये आ गया two eighty five eight sixty four, two eighty five eight sixty, ठीक है, two eighty five eight sixty four. अब आपका capital Gains निकल कर आ जाएगा, पच्चीस लाख में से आप माइनस करोगे four sixty three four hundred minus one fifty one eight thirty five minus two eighty five eight sixty four, और ये आ जाता है fifteen ninety eight nine zero one, fifteen ninety eight nine zero, ठीक है, fifteen ninety eight nine zero one ये आपका निकल कर आ जाता है। और ये जो अस्सी हजार रुपए फोरफिट हुआ ये आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आ जाएगा, ठीक है, लेकिन वो कैलकुलेट करने के लिए बोला नहीं है, बस इतना ही बोला है कंप्यूट द Capital Gains, ठीक है। या फिर अगर ये भी बोलते था compute the total tax liability, तब भी हम एक बार इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज दिखाते, लेकिन यहां पर आया नहीं है। इससे रिलेटेड जो भी नोट्स हैं वो आप लोग यहां पर देख सकते हो। Now let's look at question number 29, ठीक है, बाकी क्वेश्चन नंबर 26, 27, 28 आप लोग अपने आप से कर लीजिएगा, और हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पर, ठीक है। देखो जी क्वेश्चन नंबर 29, मैं जरा पानी पी लूं थोड़ा सा। हम्म, Mister Dinesh received a vacant site as gift from his friend in November 2005, ठीक है, इनको एक, अ, अ, खाली जमीन मिली। The site was acquired by his friend for 8 lakh rupees in April 2002, ठीक है, फर्स्ट, अ, वो, अ, दो, फाइनेंशियल ईयर 2-3 में ये साइट एक्वायर की थी 8 लाख रुपए में। Dinesh constructed a residential building during the year 10-11 in the said site for 20 lakh rupees. He carried out some further extension of the construction in 2012-13 for 7 lakh rupees. तो यहाँ पर दोनों ही ये इंप्रूवमेंट हो गया, ठीक है, लैंड के ऊपर मकान बनाना भी इंप्रूवमेंट हो गया और ये, अ, अ, कंस्ट्रक्शन का एक्सटेंशन करना ये भी इंप्रूवमेंट हो गया, दोनों ही चीजें आपकी इंप्रूवमेंट हो गई। Dinesh sold the residential building for एक लाख रुपए, एक करोड़ रुपए इन जनवरी 2023, ठीक है। Dinesh sold the residential building for 1 crore रुपए in January 2023, but the state stamp valuation authority adopted 75 lakh rupees, 75 lakh rupees as value for the purpose of stamp duty. तो क्या फर्क पड़ता है, हम खुद ही ज्यादा दे रहे हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। Compute his long term capital gain for the assessment year 23-24 based on the above information. तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। 1 करोड़ रुपए की फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन है, 1 करोड़ रुपए की फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन है, ट्रांसफर एक्सपेंसेस कुछ है नहीं, 1 करोड़ रुपए ये आ गया। Now indexed cost of acquisition, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आप 8 लाख ही लोगे, कॉस्ट टू प्रीवियस ओनर लिया जाएगा into 331 divided by financial year 23 का क्या है 105, ठीक, क्या हुआ? 8 लाख इंटू 331 डिवाइडेड बाई 105, ये आता है आपका 25 21 905, 25 21 905, ठीक है, 25 21 905 ये आया। प्रीवियस ईयर 10-11 में कंस्ट्रक्शन करवाया, तो कंस्ट्रक्शन में कितना पैसा खर्च हुआ? कंस्ट्रक्शन में 20 लाख रुपया खर्च हुआ, ठीक है, तो 20 लाख रुपया into 331 divided by financial year 10-11, 10-11 का क्या है 167, तो 167, तो 20 लाख रुपए, 20 लाख रुपए into 331 divided by 167, this is 3964072, 3964072। और उसके बाद इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ये 7 लाख रुपए फाइनेंशियल ईयर 12-13 का, 7 लाख रुपए इंटू 331 अपॉन 12-13 का कितना है, 12-13 का 200 है, तो 7 लाख रुपए इंटू 331 बाई 200 कितना आया, ग्यारह अट्ठावन पांच सौ, ग्यारह अट्ठावन पांच सौ। और जो आपका टोटल निकल कर आता है वो क्या आता है, 1 करोड़ माइनस पच्चीस इक्कीस नौ सौ पांच minus thirty nine sixty four zero seventy two minus eleven fifty eight five, ये हो गया आपका twenty three fifty five five twenty three, twenty three fifty five five twenty, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम आ ही नहीं सकती है। नेक्स्ट, यही स्पेशल केस 3 आपका चल रहा है सेक्शन 47, जो transactions which are not regarded as transfer, इसी को हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं अपने डिस्कशन में। देखो, capital asset transferred by amalgamating company to amalgamated company in a scheme of amalgamation and amalgamated company is an Indian company. तो amalgamation, amalgamation के केस में जो भी एसेट्स का ट्रांसफर होता है और वो इंडियन कंपनी है, जो भी फाइनली अमालगमेटेड कंपनी बन रही है वो इंडियन कंपनी है, तो उसको भी ट्रांसफर नहीं मानेंगे। Shareholder transfer shares of amalgamating company in the scheme of amalgamation and receives share of amalgamated company is not treated as transfer. वही बात हो गई, मेरे पास वोडाफोन के शेयर्स हैं, वोडाफोन आइडिया मर्ज हो गए, वो मेरे पास अब वोडाफोन आइडिया के शेयर्स आ गए, ठीक है, तो वोडाफोन के शेयर्स मुझे मैंने दिए और वोडाफोन आइडिया के मेरे पास शेयर्स आ गए, तो इसको भी ट्रांसफर नहीं माना जाएगा। Capital asset transfer by demerged company to resulting company in the scheme of demerger and resulting company should be an Indian company. तो जैसे आईटीसी के तीन, तीन, तीन चार बिजनेस सेगमेंट्स हैं, अलग-अलग बिजनेस सेगमेंट्स हैं। अगर आईटीसी को लगता है कि नहीं हम हमारा जो होटल वाला बिजनेस है उसको आईटीसी से अलग करते हैं, तो इसको डीमर्जर कहते हैं, ठीक है, डीमर्जर कहते हैं। तो जो भी आईटीसी कंपनी से डीमर्ज्ड कंपनी में जो भी पैसा जाएगा तो वो भी ट्रांसफर, जो भी एसेट्स जाएंगे वो उसको भी ट्रांसफर नहीं माना जाएगा।
कन्वर्जन ऑफ बॉन्ड्स या डिबेंचर्स या डिपॉजिट सर्टिफिकेट्स इनटू शेयर्स या डिबेंचर्स ऑफ दैट कंपनी। अगर आपके पास किसी भी कंपनी के बॉन्ड्स हैं या डिबेंचर्स हैं और उसके बाद उसी कंपनी के बॉन्ड, उसी कंपनी के शेयर्स में आप उनको कन्वर्ट करवा लेते हो तो इसको भी ट्रांसफर नहीं माना जाता है। Conversion of preference shares into equity shares of that company, preference shares का इक्विटी शेयर्स में कन्वर्जन को भी ट्रांसफर नहीं माना जाएगा। Redemption of sovereign gold bonds issued by RBI in case of individual assessee. तो मैंने कल आपको बताया था ना कि गोल्ड बॉन्ड्स होते हैं जो आप गोल्ड के प्राइस पर खरीद सकते हो और फिर उससे आपको गोल्ड की तरह से ही इंक्रीमेंट मिलता रहता है, आपको एक्चुअल सोना होल्ड करने की भी जरूरत नहीं है। तो उनको सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स कहते हैं, जो आजकल भी बहुत ज्यादा फेमस है, मतलब फेमस उतने नहीं है लेकिन बहुत अच्छी चीज होती है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स। कभी मौका लगे तो उसमें इन्वेस्ट जरूर करना चाहिए, ठीक है। तो उसका जब रिडेम्पशन होता है तो इसको भी ट्रांसफर नहीं माना जाता है। Transfer of capital asset under reverse mortgage scheme by senior citizen. तो अभी ये रिवर्स मॉर्गेज वाली चीज मैं बाद में डिस्कस करूंगा आपके साथ, एक क्वेश्चन करेंगे उसके अंदर हम लोग ये रिवर्स मॉर्गेज वाली चीज को डिस्कस करेंगे। मे बी आज नहीं तो मे बी कल या परसों हम लोग डिस्कस करेंगे। देयर इज अ क्वेश्चन जो मैंने आप लोगों के लिए इंक्लूड करके रखा हुआ है रिवर्स मॉर्गेज वाला, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। एक ब्रीफ आइडिया मैं आप लोगों को दे देता हूं। रिवर्स मॉर्गेज में बेसिकली होता क्या है, ये उन सीनियर सिटीजन्स के लिए बनाया गया है जिनके बच्चे उनको छोड़ के कहीं इधर उधर चले जाते हैं, ठीक है। तो अब उनके पास कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। सीनियर सिटीजन्स जो पेरेंट्स हैं वो रिटायर हो चुके हैं, उनके बच्चे दूसरे देशों में जा चुके हैं और वो मतलब वो बागबान वाला सीन हो जाता है ना, अपने पेरेंट्स को जब सपोर्ट नहीं करते। तो बैंक क्या कहता है, बैंक उन पेरेंट्स की, अगर उन पेरेंट्स के पास कोई भी प्रॉपर्टी है तो उस प्रॉपर्टी के अगेंस्ट लोन दे देता है, ठीक है। बेसिकली वो प्रॉपर्टी बैंक के पास चली जाती है और बैंक उनको कह देता है कि हाँ ठीक है आप इस मकान में रहने लग जाओ, और उसके लिए कुछ ना कुछ पैसा भी मिलता रहता है। तो this is a scene of reverse mortgage. इसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे जब इसका क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन के थ्रू और अच्छे से समझ में आएंगी चीजें, ठीक है। तो आ, ये रिवर्स मॉर्गेज के केस में ट्रांसफर नहीं माना जाता है। Transfer of rupee denominated bonds और government securities by one non resident to another non resident outside India. अगर किसी अमेरिका में रह रहे बंदे ने, नॉन रेजिडेंट ने किसी दूसरे नॉन रेजिडेंट को Indian rupee denominated bonds transfer किए तो उसको भी ट्रांसफर नहीं माना जाता है, राइट। अब आ जाओ, ये रहा Mister NISH10 purchased convertible debentures for 5 lakh rupees during August 2002. The debentures were converted into equity shares in September 2012. These shares were sold for 15 lakh rupees in August 2021. Brokerage expenses are 50,000 rupees. You are required to compute the capital gains in case of Mister NISH10 for assessment year 23-24. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आ जाओ फटाफट से देखते हैं यहाँ पर। तो इसमें होगा क्या, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितनी होगी, मैंने बेचा कितने में, मैंने 15 लाख रुपए में बेचा, ठीक है। मेरे पास कन्वर्टेबल डिबेंचर्स मैंने खरीदे थे 5 लाख रुपए को, 5 लाख रुपए के, उसके बाद मैंने इनको शेयर्स में कन्वर्ट करवा लिया सितंबर 2012 में, राइट। तो अब इस कन्वर्जन को तो ट्रा, ट्रांसफर माना ही नहीं जाता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या मानी जाएगी, ये 15 लाख रुपए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मान ली जाएगी। 15 लाख रुपए full value of consideration. Expenses on transfer कुछ थे क्या, ट्रांसफर एक्सपेंसेस 50,000 रुपए के थे, 50,000 रुपए के ये थे, तो 14,50,000 रुपए के ये आ गए। अब इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में क्या होगा? यही 5 लाख जितने में आपने कन्वर्टेबल डिबेंचर्स को अक्वायर किया था, ठीक है, 5 लाख इंटू 331, और किस साल अक्वायर किया था? अगस्त 2002, यानी फाइनेंशियल ईयर 23, फाइनेंशियल ईयर 23 का 105, ठीक है। तो ये हो गया आपका very simple question, very very simple question. 5 lakh into 331 by 105, and this is 1576 190, 1576 190, ठीक है, 1576 190। तो यहां पर आपका कैपिटल लॉस आएगा 14,50,000 माइनस 1576 190, दिस इज 126 190, 126 190 का लॉस आ गया है, right. Next special case number 4, special case number 4 देखते हैं, capital gain in case of shares and debentures. बड़ा मजा आएगा यहां पर, ठीक है। तो देखो, अगर आपको बोनस शेयर्स, बोनस शेयर्स आपको फर्स्ट अप्रैल 2014 से पहले मिलते हैं, then the cost of acquisition of these bonus shares would be either actual cost, which would be nil, क्योंकि बोनस शेयर्स तो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, या फिर FMV as on 1 April 2001, whichever is higher. तो ऑब्वियसली एफएमवी ली जाएगी, ठीक है, क्योंकि बोनस शेयर्स तो वैसे भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं। तो अगर बोनस शेयर्स आपको फर्स्ट अप्रैल 2001 से पहले मिले तो जो भी उनकी fair market value as on 1 April 2001 थी वही कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मान ली जाएगी। अगर बोनस शेयर्स आपको अक्वायर हुए after 1 April 2001, then the cost of acquisition will be taken as nil, क्योंकि वो तो मिलते ही फ्री में है। If bonus shares which were acquired before 1st February 2018 are transferred on or after 1st February 2018 and STT is paid on such transfer, the cost of acquisition shall be determined as higher of 1 or 2. Higher of 1 or 2. 1 क्या है? Lower of FMV as on 31st March 18, uh, 31st, uh, January 18 and actual sale consideration. And 2 क्या है? Actual cost of acquisition, that is nil in the case of bonus shares were allotted, in case bonus shares were allotted on or after 1st April 2001, and FMV on 1st April 2001 in case the bonus shares were allotted before 1st April 2001, right? अगर अब इसमें क्या हुआ था मैं आपको बताता हूं। पहले ना जब भी आप शेयर्स में इन्वेस्ट करते थे और शेयर से आपको कैपिटल गेन कुछ भी होता था, long term capital gain used to be exempt on sale of shares, right? तो सेल ऑफ शेयर्स पे जो भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता था वो एग्जेम्प्ट होता था, लेकिन 2018-19 से इस पर टैक्स लगने लग गया है, राइट? सॉरी, दो हजार, हाँ, दो हजार अठारह उन्नीस से, दो हजार अठारह उन्नीस से इस पर टैक्स लगने लग गया है। तो फर्स्ट फरवरी को, फर्स्ट फरवरी 2018 को जब अरुण जेटली जी बजट प्रेजेंट कर रहे थे तो उन्हें पता था कि अब फर्स्ट फरवरी 2018 को बजट प्रेजेंट, बजट प्रेजेंट किया, ये एप्लीकेबल कब से होगा? फर्स्ट अप्रैल 2018 से एप्लीकेबल होगा, ठीक है।
फर्स्ट फरवरी 2018 में बजट प्रेजेंट किया कि 18-19 में हम ये ये करेंगे, तो फर्स्ट अप्रैल 2018 के बाद ही उस पर टैक्सेबिलिटी आएगी। मतलब अभी भी दो महीने का समय रहेगा फरवरी और मार्च, जहां पर टैक्सेबिलिटी अराइज नहीं होगी। तो मिस्टर अरुण जेटली जी को पता था ये चीज कि अगर मैं ये चीज अभी बताऊंगा कि दो महीने बाद अगर आप कुछ भी शेयर्स बेचोगे तो फिर उस पर Capital Gains का टैक्स लगेगा, तो सारी की सारी जनता करेगी क्या, अभी दो महीने के अंदर अंदर सारे के सारे शेयर्स बेच देगी, और जैसे ही सारे के सारे शेयर्स बेच देगी स्टॉक मार्केट क्रैश हो जाएगा। स्टॉक मार्केट अगर क्रैश हो जाएगा तो बड़ा पंगा आ जाएगा। तो ये वाली जो कॉम्प्लिकेटेड सी चीज है ये इसलिए लाई गई थी क्योंकि अरुण जेटली जी ने कहा कि आप बिल्कुल परेशान मत हो, थर्टी फर्स्ट जनवरी 2018, मतलब सपोज करो आज फर्स्ट फरवरी 2018 है, तो अरुण जेटली जी कह रहे हैं कि कल तक, येस्टरडे तक आपने जो भी प्रॉफिट कमाया था उस पर हम एक रुपया आपसे टैक्स नहीं लेंगे। ठीक है, येस्टरडे तक आपने जो भी पैसा कमाया था उस पर एक रुपया टैक्स नहीं लेंगे, आज से टैक्स लगना शुरू होगा, लेकिन वो टैक्स तब लगेगा जब आप उसको बेचोगे। ठीक है, अब ये क्यों किया, ये इसलिए किया, अब देखो जिसको फरवरी मार्च में बेचना था वो तो बेच ही देगा कि यार मेरे को बिल्कुल भी टैक्स नहीं देना, लेकिन फिर भी जिसको नहीं भी बेचना था उसको एटलीस्ट ये एश्योरेंस हो गई कि चलो thirty first March, thirty first जनवरी एटीन तक का जो भी मेरा प्रॉफिट है वो मेरा सेफ रहेगा, बस इसके बाद वाला जो भी प्रॉफिट है उसी पर टैक्स लगाया जाएगा, राइट। तो ये डिटेल क्लासेस में मैंने इसका पूरा एग्जांपल देके आप लोगों को समझाया था। अभी Fast Track मोड है तो अभी मैं बस इतना ही लॉजिक बताते हैं, Fast Track में हम थोड़ा सा आगे चलते हैं, अभी फॉर्मूला ही याद करके आपको आगे चलना पड़ेगा। डिटेल रेगुलर क्लासेस में मैंने पूरा इसका लॉजिक बताकर पूरा बताया था कि देखो इस वजह से ये फिगर्स हैं, ये वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है, तो अभी भी हम इसकी प्रैक्टिस जरूर करेंगे, लेकिन सिर्फ न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करेंगे, बहुत ज्यादा लॉजिक में जाने में बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हम इसके न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन ये चीज की प्रैक्टिस अभी इस समय नहीं होगी। अभी मेरे ख्याल से I think fifth class जो होगी Capital Gains की लास्ट क्लास, आज तो सेकंड क्लास है ना, टोटल पांच लेक्चर्स मैंने शेड्यूल किए हुए हैं, तो या तो चौथी क्लास में या तो पांचवी क्लास में Capital Gains की हम टैक्सेबिलिटी ऑफ Capital Gains पर बात करेंगे। अभी अगर आपने नोटिस किया हो कल से लेकर अभी तक, तो हम बस इतना, हम शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकालकर हम रुक जा रहे हैं। ठीक है, उस पर कितना टैक्स आएगा वो तो हमने बात ही नहीं की। हमने इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में भी क्या किया, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी निकाली, उस पर हम लोग रुक गए, उसके ऊपर टैक्स कितना लगेगा उसके बारे में तो हम लोगों ने बात ही नहीं की, राइट। तो चौथी या पांचवी क्लास में Capital Gains में हम लोग ये भी बात करेंगे कि टैक्सेबिलिटी कैसी होती है, और फिर हम लोग ये शेयर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे। तो अभी फिलहाल आप इसको इग्नोर भी कर सकते हो, बस इतना समझ लो कि अगर फर्स्ट फरवरी 2018 से पहले बोनस शेयर्स अलॉट हुए थे तो फिर कुछ ना कुछ इस टाइप की चीजें हैं, हायर ऑफ वन और टू और लोअर ऑफ ये और वो ये वो। ठीक है, इसकी मैं आपको इनफ प्रैक्टिस करवा दूंगा फोर्थ या फिफ्थ क्लास में, जैसे ही हम लोग टैक्सेबिलिटी पर आएंगे, नॉट नाउ, तब करवाऊंगा। ठीक, चलो आओ, राइट शेयर्स के केस में क्या होता है, तो राइट शेयर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं मिलते, राइट शेयर्स आपको सस्ते में मिलते हैं। ठीक है, राइट शेयर्स आपको सस्ते में मिलते हैं। तो ऑब्वियसली अगर राइट शेयर्स आप बेचोगे तो जो भी आपने जितने सस्ते में एक्वायर किया वही आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो जाएगी। कई बार ऐसा भी होता है कि मुझे राइट शेयर्स मिल गए, मुझे एक्चुअली राइट मिला है, राइट, मेरे को अधिकार है। जैसे मेरे पास सपोज अगर टीसीएस के शेयर्स हैं और टीसीएस राइट शेयर्स इशू कर रहा है, ठीक है, अब टीसीएस राइट शेयर्स इशू करेगा तो टीसीएस मेरे को फोर्स नहीं कर सकता कि नहीं तुम पैसा देके सस्ते में हमसे शेयर्स खरीदो, ठीक है, टीसीएस मुझे ऑफर देगा कि अगर आप चाहो निशांत तो क्योंकि आप हमारे शेयर होल्डर हो तो हम आपको ऑफर दे रहे हैं कि आप सस्ते में हमारे शेयर्स खरीद सकते हो, राइट। मेरा मन नहीं है टीसीएस के और शेयर्स खरीदने का, मेरे पास आप आए, आपने मुझसे कहा कि सर आपके पास राइट है ना, पचास रुपए में आप राइट बेच दो मेरे को, ठीक है, टीसीएस का शेयर मेरे को सौ रुपए में मिल जाएगा, आप पचास रुपए में मेरे को राइट बेच दो, ठीक है। तो मैंने पचास रुपए में राइट आपको बेच दिया, तो अब आपने उस राइट से सौ रुपए का टीसीएस का शेयर खरीद लिया, तो उस शेयर के लिए आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या हो गई, सौ रुपए, लेकिन आपने पचास रुपए का राइट भी तो खरीदा था, तो आपकी total cost of acquisition for that share will be hundred rupees for the share plus fifty rupees for the right, ठीक है, hundred rupees for the share plus fifty rupees for the right. ये तो आपके लिए कॉस्ट हुई शेयर की, मेरे लिए राइट मैंने बेचा पचास रुपए का, ठीक है, राइट खरीदा कितने में था, जीरो, राइट मैंने खरीदा तो जीरो था, तो पचास रुपए मेरा पूरा का पूरा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हो जाएगा। वाई शॉर्ट टर्म? क्योंकि ये जो राइट होता है ये आपको दो तीन महीने की ही वैलिडिटी के लिए मिलता है, तो ये कभी भी इसका पीरियड ऑफ होल्डिंग साल, दो साल, तीन साल से ज्यादा हो ही नहीं सकता है, ठीक है। तो मैं जब आपको राइट बेच रहा हूं, पचास रुपए मैंने आपको राइट बेचा, इस राइट को अक्वायर करने के लिए मैंने एक पैसा नहीं खर्च किया था अपनी जेब से, राइट। ये राइट तो मुझे सिर्फ इसलिए मिल गया क्योंकि मैंने बहुत पहले टीसीएस के शेयर्स खरीद रखे थे, अब मुझे और शेयर्स नहीं खरीदने, तो मैंने राइट पचास रुपए में आपको बेच दिया, तो मेरे लिए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन पचास रुपए आ गई, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मेरे लिए निल है। आपके लिए पचास रुपए का आपने राइट खरीदा और फिर इस राइट की वजह से आपने सौ रुपए का शेयर खरीदा, तो डेढ़ सौ रुपए में आपको टीसीएस का शेयर मिला, that is your cost of acquisition. फिर जब आप बेचोगे तो आप ये डेढ़ सौ रुपए की कॉस्ट को कंसिडर करके चलोगे, ठीक है। Let me just drink a little water, उसके बाद हम आगे कंटिन्यू करते हैं। तो यही चीजें यहां पर दी हुई हैं, इसको आप लोग पढ़ लेना अपने आप। आओ क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखा जाए। Let's look at question number thirty two, मजा आएगा इसमें। Miss Usha purchased one thousand equity shares in X Private Limited, an unlisted company, at a cost of thirty rupees per share, brokerage, uh, brokerage one percent in January nineteen ninety-six. She gets one hundred bonus shares in August two thousand. ठीक है, बोनस शेयर्स भी आपको, uh, दो हज़ार एक दो से पहले मिल गए। She again gets one thousand one hundred bonus shares by virtue of her holding in February two thousand six. Fair market value of the shares of X Private Limited on first April two thousand one is eighty rupees. On first January twenty-three, she transfers all her shares at two hundred rupees per share. Brokerage two percent की थी। Compute the capital gains taxable in the hands of Miss Usha for assessment year twenty-three twenty-four. Cost inflation indices आप लोगों को यहां पर दिए हुए हैं। ठीक है, आओ देखते हैं। Let's look at this now, right? तो अभी आप लोगों को करना क्या है, capital gains निकालना है। तो एक काम करते हैं, हमने इसको दो तीन पार्ट्स में बांटते हैं। पहले हम देखते हैं कि ये जो ओरिजिनल एक हज़ार शेयर्स थे इनके बेचने पर क्या क्या हुआ। फिर हम बात करेंगे इन सौ बोनस शेयर्स के बारे में क्योंकि ये फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार एक से पहले मिल गए थे। फिर हम बात करेंगे ये एक हज़ार एक सौ बोनस शेयर्स के बारे में जो कि इसको फरवरी दो हज़ार छह यानी दो हज़ार पांच छह में मिले थे। ठीक है, पांच छह में मिले थे। अब यहां पर फर्स्ट जनवरी, यहां पर थर्टी फर्स्ट जनवरी दो हज़ार अठारह वाला कोई सीन यहां पर मेंशन ही नहीं है। ठीक है, देखो जैसे यहां पर मैंने क्या दिखाया था आपको, यहां पर क्या दिखाया था, if bonus shares which were acquired before first February 2018, तो ये बोनस शेयर्स जो प्रीवियस ईयर 5-6 के मिले ये फर्स्ट फरवरी 2018 से पहले मिल गए, ठीक है, and, uh, are transferred on or after 1st April 2013 and STT is paid on such transfer, the cost shall be determined as higher of 1 or 2, higher of 1 or 2. पहला lower of FMV as on 31st January 2018, तो यहां पर कहीं पर भी FMV as on 31st जनवरी 2018 तो दिया ही नहीं है, तो इस केस में बिल्कुल भी अपने को दिमाग नहीं लगाना। इस केस में जैसा हम पहले से करते आ रहे थे कि बोनस शेयर्स की कॉस्ट को निल मानना है, हम निल मानेंगे, <clears throat> ठीक है। FMV as on, uh, 31st January 18 या एक्चुअल सेल कंसिडरेशन और या फिर actual cost of acquisition that is nil, ठीक है। तो हम लोग इसी तरह से मानकर चलेंगे, इसमें हम लोग बिल्कुल भी अपना और दिमाग नहीं लगाएंगे एज ऑफ now. बाकी इसमें जो भी दिमाग लगना होगा वो मैं आप लोगों को फोर्थ या फिफ्थ लेक्चर में बताऊंगा, जब भी हम लोग टैक्सेबिलिटी के बारे में बात करेंगे। I have planned a lot of questions on this basis as well, but not right now. अभी मैं आपको दूसरी चीज समझा रहा हूं, तो अभी पहले उस पर फोकस करते हैं, ठीक है। तो देखो यहां पर ये हो गया। अब क्या हुआ, फर्स्ट जनवरी 2018 को सारे के सारे शेयर्स 200 रुपए में बेच दिए। तो हम लोग सबसे पहले बात करेंगे 1000 ओरिजिनल शेयर्स के बारे में। तो 1000 शेयर्स को 200 रुपए में बेचा तो कितना आएगा, 1000 शेयर्स को 200 रुपए में बेचा तो ये आया 2 लाख रुपए, ये आया आपका 2 लाख रुपए। इस पर ब्रोकरेज लगी 2% की, 2 लाख रुपए पर ब्रोकरेज लगी 2% की, ये आया 4000 रुपए। तो 1,96,000 is your net sale consideration, ठीक है, 1,96,000 is your net sale consideration. अब इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के बारे में अगर हम लोग बात करें तो ये अक्वायर हुए थे कब, ये अक्वायर हुए थे जनवरी 1996 में, और फर्स्ट अप्रैल को इसकी जो वैल्यू थी वो थी 80 रुपए की, ठीक है। तो यहां पर हम ऐसे करते हैं कि 80 रुपए इंटू 1000 शेयर्स, ठीक है, 1000 शेयर्स 80 रुपए के, यही तो कॉस्ट थी और वो फर्स्ट अप्रैल 2001 की, into 331 divided by 100, into 331 divided by 100, तो ये क्या आएगा आपका, ये आएगा 80 into 1000 into 331 divided by 100, this is 264,800, ठीक है, 264,800, 264,800। तो now this is M plus 196 minus MRC, this is 68,800, 68,800 का ये आपका लॉस आ जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि जो 100 शेयर्स आपको मिले थे अगस्त 2000 में, जो 100 शेयर्स आपको मिले थे अगस्त 2000 में, इन 100 शेयर्स को भी आपने 200 रुपए में बेचा, तो 100 इंटू 200 20,000, ठीक है, 100 इंटू दो सौ ये 20,000। अब इस पर आपने ब्रोकरेज लगाई 2% की, ये आया 400 रुपए, तो 19,600 is your net sale consideration. ठीक है, 19,600 is your net sale consideration. अब इसके लिए कॉस्ट आप वही 80 रुपीज मानोगे, क्यों? क्योंकि ये 100 बोनस शेयर्स आपको फर्स्ट अप्रैल 2001 से पहले मिल गए थे, तो fair market value on first April 2001 would be 80 rupees. तो यहां पर आपने लगाया 80 into 100 into 331 upon 100, तो 80 into 100 into 331 divided by 100 कितना आया? 26,480 आया, 26,480 आ गया। उसके बाद लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आपका कितना आ जाएगा? 19,600 minus MRC is equal to 6,880। ठीक है, इसका आपको लॉस आ गया 6,880 का। फिर ये जो 1100 बोनस शेयर्स मिले ये आपने बेचे 200 रुपए में, तो 1100 इंटू 200 ये हुआ 2,20,000 रुपए, 2,20,000 रुपए। ठीक है, अब ब्रोकरेज इसमें आपने पे की 2% की, ये आ गया 4,400 रुपए। उसके बाद 2,20,000 में से आपने इसको माइनस किया, यह आया दो पंद्रह छह सौ, दो पंद्रह छह सौ। अब कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कब मिला ये? फरवरी 2006 में मिला, तो फरवरी 2006 में बोनस शेयर्स मिले, तो इसकी तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल है, इसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आप निल मानोगे क्योंकि फर्स्ट अप्रैल 2001 के बाद मिला है आपको ये, तो इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन सब निल आ जाएगा और 2,15,600 रुपए के आपके लॉन्ग टर्म capital gains आ जाएंगे। टोटल अगर आप देखो तो अड़सठ हजार आठ सौ, अड़सठ हजार आठ सौ negative plus six double eight zero, six double eight zero negative plus दो पंद्रह छह सौ, ये आता है आपका one thirty nine nine hundred and twenty, one thirty nine nine hundred and twenty. This is your long term capital gain. ठीक है, this is your long term capital gains, right. अब आ जाओ राइट शेयर्स वाला भी एक क्वेश्चन हम लोग करके देख लेते हैं। तो mister R holds 1000 shares in Star Minus Limited, an unlisted company acquired in the year 2001-2 at a cost of 75,000 rupees. ठीक, He has been offered right shares by the company in the month of August 2022 at 160 rupees per share in the ratio of 2 for every 5 shares held. He retains 50% of the rights and renounces the balance right shares in favor of Mr. Q. Right? तो देखो अभी क्या हुआ कि इसने, अ, अ, 1000 शेयर्स खरीदे स्टार माइनस लिमिटेड में, इसने 1000 शेयर्स खरीदे स्टार माइनस लिमिटेड में, और उसके बाद क्या हुआ, ये इसने खरीदे थे, अ, 2001-2 में खरीदे थे 75,000 रुपए के। फिर अगस्त 2022 में इसको राइट्स मिले, इसको राइट्स मिले और इसको ये अधिकार दिया गया कि आप और शेयर्स खरीद सकते हो, 2 शेयर्स खरीद सकते हो फॉर एवरी 5 हेल्ड। तो इसने खरीदे कितने में थे, इसके पास कितने शेयर्स थे, चलो जितने भी शेयर्स थे, जितने भी शेयर्स थे, तो ही, uh, he could have bought two, uh, two shares for every 5 shares held. He retains 50% of the right. अच्छा ये तो रहा, 1000 शेयर्स खरीदे थे, ठीक है, 1000 शेयर्स खरीदे थे, तो हर 5 शेयर्स के बदले 2 शेयर्स खरीद सकता था, तो 1000 शेयर्स के बदले कितने खरीद सकता था? 5 के बदले 2, तो 1000 के बदले कितने? 1000 into two by five, one thousand into two by five, यानी 400 राइट शेयर्स खरीद सकता था। 400 राइट शेयर्स ये खरीद सकता था at the rate of 160 rupees per share, right? He retains 50% of the rights and renounces the balance right shares in favor of Mr. Q for 30 rupees per share in September 2022, right? तो अब इसने क्या किया? अच्छा तो ये, ये ना अगस्त 22 है यार, मैं पता नहीं क्यों इसको अगस्त 2002 पढ़ रहा था इतनी देर से, ठीक है। तो सितंबर 22 में इसने क्या किया कि 400 शेयर्स का इसको राइट मिला, 200 शेयर्स के राइट इसने अपने पास रखे और 200 शेयर्स के राइट इसने मिस्टर क्यू को बेच दिए। रिनाउंसेस द राइट का मतलब हुआ 200 रुपए के 200 शेयर्स के जो राइट है मिस्टर क्यू को बेच दिए, 30 रुपए पर शेयर पे बेचे। तो sale consideration from the right कितना आया? राइट्स कितने में बेचे? 30 रुपए पर शेयर पे, दो, 200 शेयर्स का राइट बेचा और 30 रुपए पर शेयर पर राइट बेचा, ठीक है। All these shares are sold by Mr. R for 300 rupees per share in January 23 and Mr. Q sells his share in December 22 at 280 rupees per share. What are the capital gains taxable in the hands of Mr. R and Mr. Q? तो इससे राइट वाला कॉन्सेप्ट आप लोगों को एकदम क्लियरली समझ में आ जाएगा, राइट? तो सबसे पहले आर के बारे में बात करते हैं। तो आर के पास 1000 शेयर्स थे, आर के पास जो 1000 शेयर्स थे, पहले इनके बारे में बात करते हैं। तो आर के पास 1000 ओरिजिनल शेयर्स 1000 इंटू 300 पर बेचे गए, तो ये कितना आएगा? 1000 इंटू, ठीक है, बात एक ही है, मैं 1000 इंटू 300 करूं या 100 इंटू 3000 करूं, बात एक ही है, 3 लाख, ठीक है, ये आया 3 लाख। क्या कोई ब्रोकरेज भी लगी थी? क्या कोई ब्रोकरेज भी लगी थी? नहीं, कोई ब्रोकरेज नहीं लगी थी। तो नेट कंसिडरेशन आपका यही 3 लाख रुपए का आ गया है, राइट। अब ये शेयर्स अक्वायर हुए थे फर्स्ट अप्रैल 2001 के बाद, मतलब, अ, अ, उसमें आए हुए थे, फाइनेंशियल ईयर 2001-2 में हुए थे, ठीक है। ये शेयर्स अक्वायर हुए थे फाइनेंशियल ईयर 2001-2 में। तो अभी फाइनेंशियल ईयर 2001-2 के लिए कॉस्ट क्या आई थी? 75,000 की कॉस्ट आई थी ना। तो यहां पर आप ऐसे कर दो, 75,000 into 331 divided by 100, 75,000 into 331 divided by 100, तो 75,000 into 331 divided by 100 कितना आता है ये? ये आता है 248 250, 248 250, ठीक है, 248 250, एम प्लस कर लो, 3 lakh minus MRC is equal to 51,750, ये आ गया 51,750। This is your long term capital gains, right. अब जो आपने 200 राइट शेयर्स बेचे, ठीक है, तो वो कितने में बेचे थे? 200 इंटू 300, 200 राइट शेयर्स आपने तो खुद खरीदे होंगे ना, ठीक है ना। ही retains 50% of the rights, 50% rights इसने रिटेन किए और बचे हुए 50% इसने रिनाउंस किए थे। तो 200 शेयर्स तो इसने खुद ही खरीदे होंगे राइट शेयर्स, तो ये 200 शेयर्स भी इसने 300 रुपए पर शेयर पर बेच दिए, तो 200 इंटू 300 कितना आता है?
दो सौ इंटू तीन सौ, ये आता है आपका साठ हजार, ठीक है, ये आता है आपका साठ हजार। ट्रांसफर एक्सपेंसेस कुछ नहीं, साठ हजार आपकी नेट कंसिडरेशन आई, राइट। अब इन राइट शेयर्स को इसने एक्वायर कितने पर किया होगा? इन राइट शेयर्स को इसने एक्वायर किया होगा वन सिक्सटी रुपीज पर शेयर पर। जो राइट, जो राइट्स इसने अपने पास रिटेन किए वो शेयर्स तो एक्वायर किए होंगे ना एक सौ साठ रुपए पर शेयर पे, ठीक है। चार सौ शेयर्स खरीदने का अधिकार मिला, ये अधिकार फ्री ऑफ कॉस्ट मिला। इस अधिकार में से दो सौ शेयर्स का अधिकार इसने बेच दिया, दो सौ शेयर्स का अधिकार खुद रखा, लेकिन सिर्फ अधिकार रखने से शेयर्स थोड़ी मिल जाएंगे, शेयर्स तो खरीदने पड़ेंगे। तो ये दो सौ शेयर्स खरीदे होंगे एक सौ साठ रुपए में, ठीक है। ये दो सौ से शेयर्स खरीदे, दो सौ इंटू एक सौ साठ, दो सौ इंटू एक सौ साठ, ठीक है। ये आ गया आपका दो सौ इंटू एक सौ साठ, दो सौ इंटू एक सौ साठ, and this is thirty two thousand rupees, this is thirty two thousand rupees, ठीक। तो sixty minus thirty two, sixty thousand minus thirty two thousand, ये आता है आपका ट्वेंटी एट थाउजेंड, ये आ जाता है ट्वेंटी एट थाउजेंड, ठीक है। और ये आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा क्योंकि राइट शेयर्स भी खरीदे थे सितंबर ट्वेंटी टू को और बेच दिए जनवरी ट्वेंटी थ्री में, राइट। चलो अब उसके बाद क्या हुआ, इसने जो राइट बेचा था उस पर भी तो आएगा कुछ ना कुछ short term long term capital gain. तो इसने राइट बेचा था तीस रुपए पर शेयर पर, तो राइट दो सौ शेयर्स का राइट बेचा तीस रुपए पर शेयर पर। तो देखो sale of right entitlement दो सौ इंटू तीस, sale of right entitlement दो सौ इंटू तीस, छह हजार रुपए का इसने अधिकार बेचा, ठीक है। इस पर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कुछ भी नहीं थी, तो छह हजार रुपए का इसका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन यहां पर निकल कर आ गया है। तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ fifty one thousand seven fifty का इधर, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ अट्ठाईस हजार का इधर, और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ छह हजार का इधर, ठीक है। टोटल कैपिटल गेन आप चाहो तो कैलकुलेट करके इसमें कर सकते हो कि fifty one seven fifty, fifty one seven fifty plus ये अट्ठाईस हजार प्लस ये अट्ठाईस हजार प्लस ये छह हजार, तो टोटल कैपिटल गेन आ गया आपका eighty five seven fifty, eighty five seven hundred and fifty, ठीक है। इस तरह से ये आ जाता है। अच्छा, क्यू का भी तो निकालना है, तो सेल प्रोसीड्स, क्यू ने दो सौ शेयर्स बेचे दो सौ अस्सी रुपए में, ये लिखा हुआ है ना यहाँ पर, दो सौ अस्सी रुपीस में क्यू ने बेचे। Mister Q sells his shares in December twenty two at two eighty rupees per share. तो मिस्टर क्यू ने जब दो सौ, दो सौ शेयर्स का अधिकार खरीदा, तो अब ये दो सौ शेयर्स इसने खरीद भी लिए होंगे, अब ये दो सौ शेयर्स इसने बेचे दो सौ अस्सी रुपए में, तो दो सौ शेयर्स इंटू दो सौ अस्सी, दो सौ शेयर्स इंटू टू हंड्रेड एंड एटी, ये आता है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, ये आ गया फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, ब्रोकरेज कुछ थी नहीं, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। अब देखो हर शेयर के लिए इसने दो, हर शेयर के लिए इसने एक सौ साठ रुपया तो कंपनी को पे किया, ठीक है, हर शेयर के लिए इसने एक सौ साठ रुपया तो कंपनी को पे किया होगा, और तीस रुपए मिस्टर आर को पे किया, तीस रुपए मिस्टर आर को पे किया, राइट। तो टोटल कॉस्ट पर शेयर कितनी आई, एक सौ साठ प्लस तीस रुपए, यानी एक सौ नब्बे रुपए की टोटल कॉस्ट आई। तो total cost of acquisition दो सौ इंटू एक सौ नब्बे, ठीक है, दो सौ इंटू एक सौ नब्बे, तो दो सौ इंटू थर्टी एट थाउजेंड। अरे यहां पर क्यों लिखा, ये 200 इंटू एक सौ नब्बे, तो ये आ गया 38,000। तो 56,000 माइनस 38,000, 56,000 माइनस 38,000, ये आ गया 18,000, ये आया आपका 18,000। तो 18,000 का जो है ये इसको मिलकर आ गया है, ठीक है। हाँ। तो I am sure ये वाली बात भी सबको समझ में आ गई। बोलो निश्चित फॉरएवर, बोलो निश्चित फॉरएवर। थोड़ा सा पानी पी लेता हूं, बट I am sure आज की क्लास काफी ज्यादा कॉन्सेप्चुअल और थोड़ी सी फास्ट पेस चल रही है। वैसे फास्ट पेस उतना चल नहीं रहा है, ऐसा तो नहीं लग रहा ना कि मैं भाग रहा हूं, ठीक है। और जवाब दे दिया करो, मैं चैट सेक्शन देखता रहता हूं, ठीक है। और कल कोई ये भी कह रहा था कि सर ये लेटेस्ट लेक्चर रिकॉर्ड करके प्रीमियर करते हैं ना। हाँ भाई, लेटेस्ट लेक्चर रिकॉर्ड करके प्रीमियर करते हैं, ठीक है। परसों नरसों किसी ने हाउस प्रॉपर्टी के नीचे कहा सर लेक्चर 2 के नोट्स अपलोडेड नहीं है। भाई देख लो एक बार, हाउस प्रॉपर्टी के जो नोट्स हैं वो लेक्चर 1 लेक्चर 2 मिलाकर है, ठीक है। तो इससे आपको एक और प्रूफ मिल रहा है कि मैं रोज का रोज रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रोज रात को प्रीमियर करवा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं रोज लेक्चर्स देखता हूं आपके, जो मतलब अपने ही लेक्चर्स मैं देखता हूं, आप लोग आपस में क्या बातें कर रहे हो, क्या क्या इश्यूज हो रहे हैं, कुछ भी है, ठीक है। और एक चीज और होती है, वीडियो को लाइक नहीं करते हो यार आप, लेक्चर देखते रहते हो, 200 बच्चे लेक्चर देख रहे होते हैं, वीडियो पे लाइक होते हैं 50 60 70, फिर मेरे को बीच में चैट बॉक्स में आकर कहना होता है कि यार लाइक कर दो वीडियो को, ऐसे थोड़ी होता है। वीडियो को लाइक कर दिया करो यार, if you are consuming a content then appreciate ना, थोड़ा सा मेरे को भी मोटिवेशन मिलेगा उससे, ठीक है। तो आप प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। Now let's move on to the fourth special case. Fourth special case है capital gains in case of shares and debentures. अच्छा ये कंटिन्यू हो रहा है, तो फोर्थ स्पेशल केस ही हम लोग कर रहे थे। तो इसमें दो पॉइंट्स हम कर चुके थे। तीसरा, indexation benefit is not available in case of debentures and bonds. तो डिबेंचर्स एंड बॉन्ड्स के केस में इंडेक्सेशन बेनिफिट अवेलेबल नहीं होता। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो अगर इंडिविजुअल असेसी है, मतलब मेरे पास अगर सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स है, तो फिर अगर मैच्योरिटी पर रिडेम्पशन होता है, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स की मैच्योरिटी 8 साल की होती है, ठीक है। तो अगर मैं आज किसी सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्ट करता हूं, अगर अवेलेबल है, तो 8 साल के बाद उसकी मैच्योरिटी होगी, 8 साल बाद मेरे को पैसा मिलेगा, राइट। तो अगर मैच्योरिटी पर रिडेम्पशन होता है तब तो कोई कैपिटल गेन नहीं लगेगा, क्योंकि सेक्शन 47 लग जाता है इस पे, ठीक है। और अगर मैच्योरिटी के पहले कर दिया, मैच्योरिटी के पहले अगर मैंने ट्रांसफर कर दिया 5 साल, तो मतलब सपोज 8 साल के अंदर अंदर मैंने कर दिया, तो transfer before maturity, transfer before maturity capital gain will apply and indexation benefit will be available. तो कैपिटल गेन भी लग जाएगा और इंडेक्सेशन का बेनिफिट भी मुझे मिल जाएगा। इंडिविजुअल असेसी के अलावा कोई और अगर असेसी है तो capital gain is applicable on the transfer और maturity and indexation benefit is available. तो कोई इंडिविजुअल के अलावा अगर कोई है, कोई कंपनी वगैरह है जिसने सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड लिया है, तो फिर जब भी मैच्योरिटी पर भी ट्रांसफर हो चाहे नॉर्मल भी ट्रांसफर हो, तब भी आपका इंडेक्सेशन बेनिफिट भी मिलेगा और capital gains भी इस पर एप्लीकेबल रहेगा।
उसके बाद आते हैं हम लोग अपने स्पेशल केस नंबर फाइव पर। ये कहता है स्लम्प सेल। स्लम्प सेल में क्या होता है कि आप अपने पूरे के पूरी बिजनेस अंडरटेकिंग को एज अ होल बेच देते हो, ठीक है। जब भी आप किसी को अपना बिजनेस बेचते हो तो यूजुअली क्या करते हैं, कोई ना कोई हो सकता है, नॉर्मली क्या होगा कि आप एसेट बेच रहे हो, आपने पहले फ्रिज बेचा, फिर आपने बिल्डिंग बेची, फर्नीचर बेचा, प्लांट एंड मशीनरी, आपने ये सारी चीजें बेची। But when you sell an undertaking as a whole, कि ये पूरा का पूरा बिजनेस अभी आपका एक लंपसम कंसिडरेशन में, तो उसको स्लम्प सेल कहा जाता है, राइट। तो ऐसे केस में किस तरह से कैलकुलेशंस होती हैं, ऐसे केस में किस तरह से हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, आ जाओ फटाफट से देखते हैं, मजा आएगा, इसमें भी बहुत मजा आएगा। तो देखो, slump sale means sale of undertaking और एनी सेगमेंट या division of for a lump sum consideration without assigning value to individual assets. तो यहां पर इंडिविजुअल एसेट्स के ऊपर कोई वैल्यू असाइन नहीं की जाती है, यहां पर लमसम कंसिडरेशन पे सेल uh, किया जाता है। अब इसका कैपिटल गेन कंप्यूटेशन किस तरह से आता है, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या मानते हैं? फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन होता है FMV of capital assets as per prescribed manner, fair market value of capital asset as per prescribed manner. तो ये जो प्रिस्क्राइब्ड मैनर है इसमें अमेंडमेंट है और इसी के लिए यहां पर नोट वन लिखा हुआ है, राइट। अच्छा, उसके बाद इसमें से लेस करेंगे ट्रांसफर एक्सपेंसेस, फिर आपके पास नेट कंसिडरेशन आएगा, फिर लेस करेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। बट अगर हम पूरी की पूरी अंडरटेकिंग को एज अ होल ट्रांसफर कर रहे हैं तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन तो हर इंडिविजुअल एसेट की अलग अलग आएगी, और अगर इंडिविजुअल एसेट के अलग अलग कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को हम एक बार कंसिडर कर ही रहे हैं तो full full value of consideration भी अलग अलग क्यों नहीं कंसिडर कर लेते, ठीक है। तो इसलिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के लिए नेट वर्थ कैलकुलेट की जाती है और नेट वर्थ पे कोई भी इंडेक्स आपका नहीं लगता है, नो इंडेक्सेशन बेनिफिट, ठीक है, क्योंकि कोई एसेट हो सकता है बहुत पुराना हो, कोई एसेट हो सकता है रिसेंटली खरीदा गया हो, तो इस पर कोई भी आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलता है। और ये आपका पहले नोट में नोट नंबर टू होना चाहिए बेसिकली, ठीक है, ये नोट नंबर टू होगा। तो नोट नंबर टू में ये मैंने आपको समझाया हुआ है और उसके बाद आपका शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकल कर आ जाता है। समझने की बात यह है कि अगर आपकी पूरी अंडरटेकिंग तीन साल से ज्यादा की है, तीन साल से ज्यादा पुरानी है, तो जो भी कैपिटल गेन आएगा उसको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बोलेंगे। अगर आपकी अंडरटेकिंग तीन साल से कम पुरानी है तो उसको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बोलेंगे, ठीक है। ध्यान देने वाली बात एक और चीज है कि even if the even if the undertaking is long term, तो यहां पर आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। नेटवर्थ निकाली जाती है और उस पर कोई भी इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलता है, राइट। अब आ जाओ, दो चीजें हमें डिस्कस करनी है। सबसे पहली चीज कि एफएमवी ऑफ कैपिटल एसेट्स किस तरह से निकाली जाती है और नोट नंबर टू में हम डिस्कस करेंगे कि नेटवर्थ किस तरह से निकाली जाती है, राइट। आओ सबसे पहले नोट वन के बारे में बात करते हैं, how do you calculate the full value of consideration, ठीक है। तो देखो, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन होती क्या है, ये FMV of capital assets as per the prescribed manner, FMV of capital assets calculated as per the prescribed manner. Accordingly CBDT ने प्रिस्क्राइब किया है, क्या प्रिस्क्राइब किया है कि FMV of capital assets would be higher of, would be higher of the two. क्या एफएमवी वन या एफएमवी टू। अब एफएमवी वन क्या होती है? FMV one is the fair market value of capital assets transferred by way of slump sale determined on the date of slump sale. ठीक है, तो इसमें क्या हो गया, एफएमवी वन क्या हो गई कि जितने भी एसेट्स आप ट्रांसफर कर रहे हो उन एसेट्स की फेयर मार्केट वैल्यू कैलकुलेट करो on the date of the transfer. तो ये तो हुई एफएमवी वन। दूसरी एफएमवी टू क्या है? Being the fair market value of the consideration received और accruing as a result of transfer by way of slump sale. ठीक है, तो या, दूसरी चीज क्या होगी कि आपको पैसा कितना मिल रहा है, राइट। हो सकता है आपने जब अपनी अंडरटेकिंग बेची तो FMV one, FMV one is what the fair market value of the assets, उस दिन कैलकुलेट करेंगे हम लोग फेयर मार्केट वैल्यू, तो पता लगा सारे के सारे एसेट्स की जो फेयर मार्केट वैल्यू है वो तीन लाख रुपए है। ठीक है, लेकिन आपको जो कंसिडरेशन मिल रहा है वो सपोज चार लाख रुपए है, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हम तीन लाख लेंगे या चार लाख लेंगे? हम चार लाख लेंगे। ठीक है, इवन दो जो भी एसेट्स हैं उनकी फेयर मार्केट वैल्यू कम है, इवन दो जो भी फेयर मार्केट वैल्यू है उसकी वैल्यू कम है, लेकिन सेल कंसिडरेशन आपको ज्यादा मिल रहा है ना, आपको पैसा ज्यादा मिल रहा है, तो हम उसको फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मानेंगे। ठीक है, लेकिन अगर मान लो इसका उल्टा हुआ कि फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कम है, हमें मिल रहा है चार लाख लेकिन एसेट्स की फेयर मार्केट वैल्यू पांच लाख है, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन पांच लाख रुपए मानी जाएगी। ठीक है, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन पांच लाख रुपए मान ली जाएगी। तो ये तो हो गया आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन का, बेसिकली इन दोनों एफएमवीज का हायर। ठीक है, तो एक एफएमवी क्या हो गई, जितने भी आपके एसेट्स हैं उन सबकी फेयर मार्केट वैल्यू, दूसरी एफएमवी क्या हो गई, जितना भी आपको पैसा मिल रहा है वो। तो इन दोनों में से जो भी ज्यादा होगा that will be considered to be the full value of consideration. उसके बाद आ जाओ इधर, नेटवर्थ किस तरह से कैलकुलेट होगी। तो आप सबसे पहले एसेट्स में देखोगे, ठीक है, एसेट्स में जो डेप्रिशिएबल एसेट्स हैं उनका इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से जो भी रिटन डाउन वैल्यू होगी उसको आप लोगे, राइट। हम लोग जब profits and gains from business और प्रोफेशन करेंगे, नेक्स्ट टू नेक्स्ट चैप्टर करेंगे, नेक्स्ट चैप्टर हम लोग करेंगे इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, उसके बाद हम लोग पीजीबीपी वाला चैप्टर करेंगे। तो वहां पर मैं आपको बताऊंगा कि डेप्रिसिएशन जो होता है ना वो अकाउंट्स में अलग तरीके से लगता है, इनकम टैक्स में अलग तरीके से लगता है। तो जो इनकम टैक्स के हिसाब से डेप्रिसिएट करने के बाद जो डब्ल्यूडीवी आती है, डेप्रिशिएबल एसेट्स के लिए हम वो वाली वैल्यू लेंगे, ठीक है, बाकी सारे एसेट्स के लिए हम बुक वैल्यू ले लेंगे। इसमें से लाइबिलिटीज माइनस करेंगे, लाइबिलिटीज की भी बुक वैल्यू माइनस करेंगे, तब जाकर हमारे पास नेटवर्थ निकल कर आएगी। ठीक है, अब इसमें एक चीज और है ध्यान देने वाली, revaluation of assets shall be ignored. तो कई बार क्या होता है, आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ के अकाउंट्स में, ट्वेल्थ के अकाउंट्स में या ca foundation के अकाउंट्स में भी आपने पार्टनरशिप अकाउंट्स पढ़ा होगा। तो जब भी कोई नया पार्टनर आता है या कुछ भी होता है तो रीवैल्यूएशन अकाउंट क्रिएट होता है ना, उस पर रीवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स होती है, रीअसेसमेंट ऑफ लायबिलिटीज होती है। तो अगर कोई एसेट की वैल्यू को रीवैल्यू किया हुआ है और वो रीवैल्यूएशन रिजर्व आपका बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में दिख रहा है, तो आप उसको माइनस करोगे, एसेट की वैल्यू में से रीवैल्यूएशन को माइनस करोगे। तो एसेट की रीवैल्यूड वैल्यू नहीं होगी, वाकई WDV as per IT act होनी है। ठीक है, वाकई WDV as per IT act होनी है, या किसी भी और एसेट के अगेंस्ट अगर रीवैल्यूएशन रिजर्व क्रिएट करके उसकी वैल्यू को बढ़ाया हुआ है तो रीवैल्यूएशन वाली वैल्यू को माइनस करेंगे। अभी क्वेश्चन करेंगे तो और क्लैरिटी आएगी। ठीक है, If undertaking is held for more than 3 years तो long term capital gain, if undertaking is held for 3 years और लेस तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। इसके बारे में हम लोग बात कर ही चुके हैं। For net worth calculation value of self generated goodwill is taken as nil. खुद की जनरेटेड गुडविल है तो उसको निल मानेंगे, उसकी, उसकी वैल्यू को निल मानेंगे। For net worth calculation, value of asset on which deduction is claimed under section 35 AD is taken as nil. 35 AD क्या होता है वो भी हम लोग पीजीबीपी वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, तो यहां पर उस वाले क्वेश्चन में उतना ज्यादा कुछ आएगा नहीं, जो भी हम लोग यहां पर क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत ज्यादा क्वेश्चन इससे रिलेटेड आते नहीं है, ठीक है। एनीवे, बट 35 एडी जो चीज है वो हम पीजीबीपी में पढ़ेंगे, लेकिन यहां पर बस आपको एक अंडरस्टैंडिंग के लिए कि अगर 35 एडी में किसी भी एसेट के लिए आपने 100% डिडक्शन क्लेम ऑलरेडी किया हुआ है तो उसको यहां पर नेटवर्थ कैलकुलेशन करते समय उसको इग्नोर करेंगे। दूसरा, no profit under PGBP shall arise if stock is transferred in slump sale, ठीक है। अब स्लम्प सेल में आप अपनी पूरी की पूरी अंडरटेकिंग को बेच रहे हो तो अंडरटेकिंग में कुछ ना कुछ स्टॉक भी होगा, तो स्टॉक भी जाएगा। जब आप पूरा लमसम में बेच रहे हो तो स्टॉक भी तो बिकेगा, तो इसमें ऐसा नहीं होगा कि पीजीबीपी में जो स्टॉक बिका उसके लिए आप पीजीबीपी में टैक्स ले लो, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। अब आओ सर क्वेश्चन करते हैं आईसीएआई स्टडी मटेरियल का इलस्ट्रेशन नंबर 10। काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा मजा यहां पर आएगा। तो देखो, Mister A is a proprietor of Akash Enterprises having two units. Mister A के पास दो यूनिट्स हैं। He transferred on 1st April 2022 his unit 1 by way of slump sale for a total consideration of 25 lakh rupees. तो ये FMV 2 आ गई। FMV 2 क्या है? जितना भी पैसा आपको मिला 25 लाख रुपए। The fair market value of capital assets of unit 1 on 1st April 2022 is 30 lakh rupees. तो लेकिन जो भी एसेट्स थे उसकी फेयर मार्केट वैल्यू क्या है? 30 लाख। तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या माना जाएगा? 25 लाख या 30 लाख? तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 30 लाख माना जाएगा। Unit 1 was started in the year 2005-6, तो 2022-23 में बेचा, 5-6 में शुरू किया था, 3 साल से ज्यादा की होल्डिंग है, लॉन्ग टर्म अंडरटेकिंग है, लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट होगा। Expenses incurred for this transfer were 28,000 रुपए, ठीक है, तो 30 लाख में से 28,000 माइनस कर देंगे। His balance sheet as on 31st March 2022 is as under, right? तो अभी यहां पर लायबिलिटीज आपको टोटल दी हुई है, एसेट्स में आपको यूनिट 1 और यूनिट 2 के एसेट्स दिए हुए हैं, राइट। इसमें देखो लायबिलिटीज में own capital, revaluation reserve, revaluation reserve for building of unit 1, तो यूनिट 1 की बिल्डिंग 12 लाख की है, तो जब हम इसकी वैल्यू कंसिडर करेंगे तो फिर इसमें से ये रीवैल्यूएशन वाले जो 3 लाख है उसको माइनस करने के बाद कंसिडर करेंगे, ठीक है, उसको माइनस करने के बाद कंसिडर करेंगे। बैंक लोन 2 लाख का है, 70% यूनिट 1 का है, ठीक है, तो यूनिट 1 वाली लायबिलिटीज में से आ जाएगा। और भी कोई लायबिलिटी है? ट्रेड क्रेडिटर्स 1.5 लाख के हैं, इसमें से 25% यूनिट 1 के हैं। एसेट्स में अगर देखें building, machinery, debtors, other assets, ठीक है। अदर इंफॉर्मेशन क्या है? Revaluation reserve is created by revising upward the value of building of unit 1। तो यूनिट 1 की बिल्डिंग की जो भी वैल्यू रही होगी, ठीक है, उसमें से 3 लाख रुपए का रीवैल्यूएशन बनाया, तो एंट्री क्या हुई होगी? Building account debit to revaluation reserve, ठीक है, जर्नल एंट्री यही होगी ना, building account debit to revaluation reserve. तो बैलेंस शीट में बिल्डिंग 3 लाख से बढ़ गई और रीवैल्यूएशन रिजर्व इधर बढ़ गया 3 लाख से, राइट, इसी, इसी तरह से किया जाता है।
No individual value of any asset is considered in the transfer deed. Very good. Other assets of Unit 1 included patents acquired on 1st July 2020 for 50,000 rupees on which no depreciation has been charged. ठीक है, on which no depreciation has been charged. तो अब देखो, पेटेंट्स पे ना डेप्रिसिएशन कैलकुलेट किया जाता है, राइट। पेटेंट सेल्फ जनरेटेड नहीं है। सेल्फ जनरेटेड इसलिए नहीं है क्योंकि यहां पर लिखा है other assets of unit 1 include patents acquired on 1st July 2020। तो 1st जुलाई 2022 को पेटेंट्स अक्वायर किए गए और पेटेंट्स पर डेप्रिसिएशन लगता है, ठीक है, पेटेंट्स पर डेप्रिसिएशन लगता है, 25% का डेप्रिसिएशन लगता है। तो इवन दो हम लोगों ने पीजीबीपी अभी नहीं किया है, फिर भी मैं आपको थोड़ी सी एक ग्लिम्प्स दूंगा कि पीजीबीपी में डेप्रिसिएशन किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है। जिन लोगों ने भी पहले किया होगा आप लोगों को पता है, अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं तो मैं आपको याद दिला दूंगा, बट खैर this is the thing. Now compute the capital gain for assessment year 23-24, ठीक है, compute the capital gain for assessment year 23-24। बिल्कुल परेशान मत हो, ये पीजीबीपी में डेप्रिसिएशन और ये सारी चीजें हम लोग बहुत अच्छे से करेंगे, ठीक है। अभी इस क्वेश्चन के लिए मैं जितना जितना आपको बता रहा हूं बस आप उतना ध्यान रखकर चलो आगे, बाकी पीजीबीपी वाला चैप्टर जब हम लोग करेंगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा कि क्यों पेटेंट्स पर 25% है, और तरीका भी जो मैं बताऊंगा वो अकाउंटिंग से डिफरेंट होगा, ठीक है। तो जिन लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है उनके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अगर आप एकदम नए हो, जैसे मैं कमेंट्स में और, अ, उसमें चैट सेक्शन में मैं देखता रहता हूं, आप में से कई सारे लोग कमेंट भी करते हो। अ, कल ही किसी एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर मैंने पहली बार देखा capital Gains और मुझे सब समझ में आया, ठीक है। तो मुझे अब ये भी कंसिडर करके मैं चल रहा हूं, वैसे मैं डे वन से चल रहा हूं, लेकिन ये थोड़ा सा ज्यादा कंसिडर करके चल रहा हूं कि कई सारे लोग शायद पहली बार ही देख रहे हैं, कई सारे लोग इसको रिविजन की तरह से नहीं, मेन लेक्चर्स का सब्स्टिट्यूट मान रहे हैं, and that is absolutely fine, ठीक है, that is absolutely fine if you are willing to work that extra mile of solving all the questions on your own, right. Regular classes में जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सब की प्रैक्टिस मैंने करवाई है क्लास में, जो भी ये नोट्स आप लोगों को मैंने पीडीएफ में दिए हुए हैं वो उसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस मैं रेगुलर क्लासेस में क्लास में करवाता हूं, राइट। और जितनी भी चीजें यहां पर मैं थोड़ा सा फास्ट भी बोल रहा हूं, एक आध बार ही बोल रहा हूं, रेगुलर क्लासेस में और डिटेल में जाते हैं हम लोग, और ध्यान से समझते हैं और डिटेल में समझते हैं, धीरे धीरे समझते हैं, रिपीट करता हूं मैं बहुत बार, यहां पर चीजें रिपीट मैं नहीं कर रहा हूं, ठीक है, because this is, this has to be fast track. अभी भी आप लोग देखो डेढ़ घंटा ऑलरेडी हो चुका है, लेकिन ये वाली क्लास आज थोड़ी सी एक्सटेंड हो रही है, नहीं अभी एक घंटा पच्चीस मिनट हुआ है, पर ये क्लास थोड़ी सी एक्सटेंड होगी बिकॉज स्लाइड नंबर 100 तक आज मेरा टारगेट है, अभी स्लाइड नंबर 82 पे हम लोग, ठीक है। तो जितने भी लोग यहां पर अभी, क्योंकि मैं दे-, ये भी देखा है मैंने कि एक घंटा 25 मिनट जैसे होता है या एक घंटा 30 मिनट होता है, चैट सेक्शन में आने लगता है क्लास कब तक चलेगी, क्लास कब तक चलेगी, क्लास कब तक चलेगी। तो मैं आपको बता देता हूं स्लाइड नंबर 100 तक करना है, अभी हम लोग स्लाइड नंबर 82 पर है, ठीक है, क्योंकि अगर हमें ऑन शेड्यूल रहना है, नहीं तो क्या होगा, मैं अगर सिर्फ डेढ़ घंटा का पढ़ाऊंगा ना तो ये क्लास अननेसेसरली ये बैच एक्सटेंड हो जाएगा, दैट आई डोंट वांट, क्योंकि आपका टाइम ही बहुत ज्यादा कीमती है, ठीक है। तो बस मैं पानी पी लेता हूं और उसके बाद हम ये वाला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं।
आओ देखो, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या है? Higher of FMV of capital assets of unit 1 on 1 April 2022 और FMV of monetary consideration received. तो मॉनेटरी कंसिडरेशन तो 25 लाख की थी और ये 30 लाख की थी, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन यहां पर 30 लाख रुपए की आ जाती है। ठीक है, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन यहां पर 30 लाख रुपए की आ जाती है। ट्रांसफर एक्सपेंसेस कितने के थे? ट्रांसफर एक्सपेंसेस आपके मेरे ख्याल से 28,000 के थे। यस, 28,000 के ट्रांसफर एक्सपेंसेस थे, तो ये 28,000 यहां पर ये माइनस हुआ, 30 लाख माइनस 28,000 कितना आ गया? Twenty nine seventy two, twenty nine lakh seventy two thousand. ठीक है, अब नेटवर्थ आप कैसे निकालोगे उसके लिए वर्किंग नोट है। तो बिल्डिंग में 12 लाख माइनस 3 लाख, देखो एसेट्स की वैल्यू देखते हैं। एसेट्स में सबसे पहले बिल्डिंग, यूनिट 1 की बिल्डिंग 12 लाख की है, पर इसके अगेंस्ट 3 लाख रुपए का रिवैल्यूएशन रिजर्व था, पूरा का पूरा बताया था बिल्डिंग के लिए था, तो इसमें से इसको माइनस करेंगे और ये 9 लाख रुपए की आएगी। ठीक है, 9 लाख रुपए की बिल्डिंग आएगी। उसके बाद मशीनरी, मशीनरी 3 लाख रुपए की एज इट इज आ जाएगी, बुक वैल्यू मशीनरी 3 लाख रुपए की एज इट इज आ जाएगी। ठीक है, उसके बाद डेटर्स, ये रहे डेटर्स, 1 लाख रुपए के डेटर्स एज इट इज आ जाएंगे, डेटर्स में भी कोई पंगा नहीं है, तो 1 लाख रुपए के डेटर्स एज इट इज आ जाएंगे। ठीक है, अब उसके बाद अदर एसेट्स, अदर एसेट्स में 1,50,000 के टोटल एसेट्स हैं, जिसमें से 75,000 रुपीस के पेटेंट्स हैं, सॉरी 50,000 रुपीस के पेटेंट्स हैं। ठीक है, तो अदर एसेट्स में 50,000 रुपए के पेटेंट्स हैं, तो 50,000 के पेटेंट्स हटाने के बाद अदर एसेट्स अभी भी 1 लाख रुपए के हैं, तो यहां पर मैं लिख देता हूं अदर एसेट्स एक्सक्लूडिंग पेटेंट्स 1 लाख रुपए। ठीक है, अभी पेटेंट्स की वैल्यू कैसे कैलकुलेट होगी वो अभी थोड़ी देर में हम लोग देखेंगे, चलो अभी देख लेते हैं। पेटेंट्स पे क्या लगता है ना, 25% का डेप्रिसिएशन लगता है, राइट। तो अभी देखो 1 जुलाई 2022 को 50,000 रुपए के खरीदे, तो फाइनेंशियल ईयर 2021 का डेप्रिसिएशन लगेगा, फाइनेंशियल ईयर 21-22 का डेप्रिसिएशन लगेगा, 22-23 के डेप्रिसिएशन नहीं लगेगा क्योंकि 22 में तो बेच ही दिया। ठीक है, अब देखो अकाउंट्स जिन्होंने भी पढ़ी है, राइट, अकाउंट सभी ने पढ़ी है, आपको क्या लगेगा कि फाइनेंशियल ईयर 2021 में कितने महीने का डेप्रिसिएशन लगना चाहिए? 1 जुलाई को खरीदा तो 9 महीने का डेप्रिसिएशन लगना चाहिए, पर इनकम टैक्स में ऐसा नहीं होता है। इनकम टैक्स ये कहता है कि अगर आपने कोई भी एसेट अक्वायर किया और उसको 6 महीने से ज्यादा के लिए यूज किया, अभी मैं आपको 6 महीने से ज्यादा बता रहा हूं, एक्चुअल जब पीजीबीपी हम लोग करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा वो एग्जैक्टली 180 डेज वाली चीज होती है, 182 डेज, 180 डेज कुछ इस टाइप की चीज होती है, हम पीजीबीपी में डिटेल में जाएंगे उसमें, राइट। तो अगर आपने एसेट अक्वायर किया और साल भर में 6 महीने से ज्यादा के लिए यूज किया तो फिर पूरे साल का डेप्रिसिएशन मिलेगा, 9 महीने का नहीं। तो फाइनेंशियल ईयर 2021 में भी पूरे 25% का डेप्रिसिएशन मिलेगा, 25% ऑफ 50,000 इंटू 9/12 नहीं, सिंपली twenty, uh, 25% ऑफ 50,000। ठीक है, इसका क्या लॉजिक है वगैरह वगैरह, क्यों किया गया ऐसा, वो सब पीजीबीपी में हम लोग बात करेंगे। This is the way depreciation is calculated in PGBP, in income tax. ठीक है, तो अभी कॉस्ट कितने की आई? कॉस्ट आई 50,000 रुपए की, पचास हजार रुपए का पच्चीस परसेंट, क्योंकि फर्स्ट जुलाई को लिया ना, छह महीने से ज्यादा का यूज हुआ, तो पचास हजार का पच्चीस परसेंट कितना आया, बारह हजार पांच सौ आया, बारह हजार पांच सौ आया। तो एम प्लस पचास हजार minus M R C is thirty seven thousand five hundred, और उसके बाद फिर से पच्चीस परसेंट इसका into point two five nine three seven five, ठीक है। तो ये एम प्लस और फिर thirty seven five hundred minus M R C twenty eight one twenty five, twenty eight one twenty five, ठीक है। तो यहां पर पेटेंट्स की वैल्यू आ गई twenty eight one twenty five. अब आप एसेट्स का टोटल कर सकते हो, तो नौ लाख प्लस तीन लाख प्लस एक लाख प्लस एक लाख प्लस अट्ठाईस एक सौ पच्चीस, दिस इज चौदह अट्ठाईस एक सौ पच्चीस, चौदह अट्ठाईस एक सौ, ठीक है। उसके बाद लाइबिलिटीज हम देखते हैं, तो लाइबिलिटीज में own capital, revaluation reserve done, bank loan दो लाख का था लेकिन यूनिट वन का सिर्फ सत्तर परसेंट था, तो seven, seventy percent of two lakh is एक लाख चौदह हजार, तो ये आया आपका एक लाख चौदह हजार, ये आ गया आपका एक लाख चौदह हजार, ठीक है। उसके बाद ट्रेड क्रेडिटर्स आपके यहां पर थे डेढ़ लाख के, और इसमें यूनिट वन के कितने, यूनिट वन के पच्चीस परसेंट है, कितने के, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख के पच्चीस परसेंट, डेढ़ लाख का पच्चीस, थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव, ठीक। Fourteen twenty eight one twenty five minus एक लाख चौदह हजार minus thirty seven thousand five hundred, this is twelve seventy six six twenty five, twelve seventy six six twenty five, twelve seventy six six twenty five. तो ये आपका आ गया। इसको आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन यहाँ माइनस कर दो, ट्वेल्व सेवेंटी सिक्स सिक्स ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेल्व सेवेंटी सिक्स, कुछ गड़बड़ हुआ है क्या? डेढ़ लाख का पच्चीस परसेंट ये नहीं है क्या? Thirty seven thousand five hundred यही है, चौदह अट्ठाईस एक सौ पच्चीस माइनस एक चौदह minus thirty seven five hundred, twelve seventy six six twenty five, twelve seventy six six twenty five ये आता है, तो twelve seventy six six twenty five यहां पर आ जाएगा। और, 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 और नेटवर्थ ये है, पेटेंट्स ये है, ठीक है, चौदह अट्ठाईस एक सौ पच्चीस एक लाख चालीस हजार, अरे यार ये पंगा है, लाख चालीस हजार आएगा, एक लाख चालीस हजार, एक लाख चालीस हजार आएगा, एक लाख चालीस हजार, ये गलती हो जाती है। ठीक, तो चौदह अट्ठाईस एक सौ पच्चीस माइनस एक लाख चालीस हजार minus thirty seven thousand five hundred plus twelve fifty six twenty, twelve fifty six twenty, तो यहाँ पर भी twelve fifty six twenty five है ना, twelve fifty six twenty five, and now this is twenty seven twenty nine seventy two thousand minus twelve fifty six twenty five, this is seventeen twenty one three seventy five, seventeen twenty one three seventy five, this is your answer. ठीक है सर, आई एम श्योर सबको समझ में आ गया, बोलो state forever. Now special case number 6, section 55, capital gain in case of intangible assets. तो अगर आप इनटैंजिबल एसेट्स को बेचते हो तो उसमें क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। तो in case of goodwill of business या प्रोफेशन या ट्रेडमार्क या ब्रांड नेम या right to manufacture produce process any article और थिंग या right to carry on business profession या tenancy rights loom hours route permit. ठीक है, अब ये सारी चीजें क्या होती है, tenancy right loom hours route permit, इसमें अभी घुसने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि Fast Track है। ठीक है, तो इसके केस में in case the above assets are self generated, अगर ये सेल्फ जनरेटेड है तो इनकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल मानते हैं, अगर इनको खरीदा हुआ है तो obviously cost of acquisition will be the purchase price. ऐसे केसेस में एफएमवी एज ऑन 1 अप्रैल 2000 का, अ, 2001 वाला बेनिफिट इज नॉट अवेलेबल। ठीक है, तो in the above case FMV as on 1 April 2001 benefit is not available. Index benefit is available in case of purchase intangible assets. अगर आपने एसेट्स को परचेज किया है तभी इंडेक्सेशन बेनिफिट का मिलेगा। कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट में क्या होता है, तो in case of goodwill of business, patents, copyright and right to carry on any business और profession, cost of improvement is always taken to be nil. Cost of improvement को हमेशा निल मानेंगे। बाकी सारे एसेट्स में जितना भी आपने एक्सपेंडिचर इनकर किया है ऑन और आफ्टर 1 अप्रैल 2001, उसी को हम लोग कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट मान लेंगे, राइट। आइए सर क्वेश्चन नंबर 35 पर आ जाते हैं। Question number 35, let's look at this question. Nishtin has been living in a rented accommodation since August 2003 and he is paying a rent of 5,000 rupees per month. Landlord got the house vacated from Nishtin on 16th July 2022 and paid a sum of 6 lakh rupees for vacating the house. इसी को बोलते हैं टेनेंसी राइट। ये देख रहे हो आप टेनेंसी राइट, ठीक है। तो अभी मैं उस मकान पे किराए पे रह रहा हूं, अधिकार मेरे पास आ गया है। इसको जीएसटी में थोड़ा सा हम लोग और पढ़ेंगे। ये कुछ कुछ स्टेट्स में ऐसा होता है कि अधिकार आ जाता है मेरे पास। अब लैंडलॉर्ड अगर मुझे निकालना चाहता है मकान से तो लाओ मेरे को लमसम कंसिडरेशन दो और इस अधिकार को आप वापस लो, ठीक है। टेनेंसी राइट मतलब मेरे पास किराए पर रहने का अधिकार आ जाता है। So long as I pay you किराया, you can not remove me from this house, ठीक है। अब अगर आपको मकान से मेरे को बाहर निकालना है तो you will have to pay me a lump sum consideration, जिससे मैं मकान से आपके बाहर जाऊं, ठीक है। तो टेनेंसी राइट के लिए 6 लाख रुपया मिला for vacating the house. Compute the capital gains if any in the hands of Nishtin. तो मेरे हाथ में तो आ ही जाएगा, 6 लाख रुपए मुझे मिला तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 6 लाख रुपए।
ठीक, और कुछ है नहीं, तो 6 लाख रुपए का ये हो गया। Cost of acquisition, cost of acquisition आपकी निल मानी जाएगी हमेशा इन सबके केसेस में। टेनेंसी राइट के लिए है क्या, cost of acquisition will be nil, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल मानी जाएगी और 6 लाख रुपए का मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो जाएगा। ठीक है, 6 लाख के लिए मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो जाएगा। चलो आ जाओ फटाफट से देखते हैं, बस बस खत्म ही हो गया अब आज का, बहुत मुश्किल से। अब ये कौन सा वाला स्पेशल केस था, ये स्पेशल केस 6 था ना, बस दो स्पेशल केसेस और करने छोटे छोटे से, उसके बाद बस आज की क्लास खत्म। स्पेशल केस 7 देखते हैं, तो section 50 C A capital gains in case of unquoted shares. Unquoted shares का मतलब अनलिस्टेड शेयर्स, ठीक है। तो जैसे sorting hat technologies private limited है, तो ये अनलिस्टेड कंपनी है, तो इसके अगर मेरे पास शेयर्स हैं उसको मैं बेचता बेचता हूं तो फिर क्या होगा, कैसे होगा, आओ देखते हैं। तो in case of transfer of unlisted shares, if sale value is less than the fair market value of such shares, then such FMV is treated as FVOC, यानी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन, ठीक है। सपोज अंशुल सर के पास शेयर्स है unacademy के, राइट, और अंशुल सर मुझसे कहते हैं कि यार निशांत यार तू तो मेरा भाई है यार, और तू ना तेरे को मैं सस्ते में शेयर्स बेच देता हूं, ठीक है। अब unacademy के शेयर्स की फेयर मार्केट वैल्यू हमें देखनी पड़ेगी, क्योंकि लिस्टेड तो है नहीं, लिस्टेड होते तो स्टॉक एक्सचेंज से हम लोगों को प्राइस पता चल जाता, तो फेयर मार्केट वैल्यू को फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मानी जाएगी। तो mister NISH10 acquired 10,000 shares of Shuchita Prakashan private limited on 2nd July 2003 for 80,000 rupees. तो मैं, मेरे पास अनलिस्टेड शेयर्स हैं। On 10th December 2022 he transferred all his shares to mister Tushar, मेरा भाई है, for 60 rupees per share. Fair market value on the date was 400 rupees per share. Compute capital gains. तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 400 rupees per share ही मानी जाएगी। तो 400 into कितने शेयर्स थे, कितने शेयर्स, 10,000 शेयर्स, 400 into 10,000 shares, 400 into 10,000 shares, ये हो गया 40 लाख, ये हो गया 40 लाख, ठीक है। ट्रांसफर एक्सपेंसेस कुछ नहीं, ये आ गया 40 लाख। इसमें आप indexed cost of acquisition minus करोगे तो इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितनी, 80,000 थी, तो 80,000 रुपए into 331 डिवाइडेड बाय 109 ना, फाइनेंशियल ईयर 3-4 का 109, 109, और अब कितना पैसा आएगा, कितना आएगा, कितना आएगा, 80,000 into 331 divided by 109, ये हो गया 242,936, 242,936, और फिर आप इसको माइनस कर दोगे, 40 lakh minus 242,936, this is 3757,064, 3757,064, ये आ गया, ठीक है। Last case for today, special case 8, last case for today special case 8, आप देख रहे हो नाइंटी फोर्थ स्लाइड पर हम लोग आ चुके हैं और टोटल अभी 1 घंटा 38 मिनट हो चुका है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो, अ, अ, नाइंटी, नाइंटी फोर्थ स्लाइड है, जल्दी हो जाएगा ये। तो capital gain if consideration is not determinable, not determinable, अगर कंसिडरेशन डिटर्मिनेबल नहीं है तो फिर क्या होगा, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा fair market value of the asset transferred, मतलब एफएमवी ऑफ द एसेट जो जा रही है, ठीक है, जो एसेट जा रहा है उसकी फेयर मार्केट वैल्यू मानी जाएगी। In case of exchange of asset, full value of consideration is FMV of the asset received in return. लेकिन अगर एक्सचेंज वाला केस है तो फिर क्या है? अगर एक्सचेंज वाला केस है तो हम देखेंगे एफएमवी ऑफ द एसेट जो आ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन करते हैं। अच्छा, इस पे कोई, कोई क्वेश्चन नहीं है तो कोई क्वेश्चन इस पे आता आता नहीं है। बाकी अब हमारे पास ये लास्ट है स्पेशल केस नंबर 9, इसको आप, अ, कन्वीनियंटली छोड़ सकते हो CA Intermediate के लिए। ये CA फाइनल में इसकी वैलिडिटी ज्यादा है तो आप इसके लिए अभी फिलहाल Fast Track है तो आप इंटरमीडिएट के लिए इसको छोड़ सकते हो। इसमें अननेसेसरी कंफ्यूजन भी होते हैं तो, अ, क्योंकि इसका इंटरमीडिएट में बस एक, एक लाइन देकर बस यहां पर छोड़ दिया आईसीएआई ने, ठीक है। तो इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता वाता नहीं है, तो आप इस वाले को स्पेशल केस 9 को फिलहाल के लिए छोड़ सकते हो। CA फाइनल में आप लोग इसको पढ़ोगे ही पढ़ोगे। एंड दैट कंप्लीट्स आज का हमारा डिस्कशन। एग्जेम्पशन से हम लोग कल से स्टार्ट करेंगे और मैंने तभी आपसे कहा था कि हमें 100 स्लाइड तक करना है, 99 स्लाइड हो गई है, अब 100 स्लाइड से हम लोग कल करेंगे, ठीक है। टोटल हमारे पास 235 स्लाइड्स है, ठीक है। तो अभी कल का जो भी टारगेट रहेगा वो मैं आपको कल वाले सेशन में बताऊंगा। Thank you so much everyone. Unacademy का Subscription कैसे लेना है वो बता देता हूं, तभी आप लोग वार्म अप बैच को ज्वाइन कर पाओगे। तो वेबसाइट पर स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करोगे, फिर CA पर क्लिक करोगे। CA पर क्लिक करने के बाद आप CA Intermediate पर क्लिक करोगे। CA Intermediate पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा और यहां पर आप Subscription प्लान पर आओगे। Subscription प्लान पर आने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शंस आएंगे। आप गेट प्लस पर क्लिक करेंगे। गेट प्लस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगे। यहां पर आप मेरा कोड यूज करोगे सर NISH10 और अप्लाई कर दोगे। NISH10 अप्लाई करते ही आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। unacademy के प्राइसेस काफी डायनामिक रहते हैं, तो फिर अगर आप मेरा कोड यूज करोगे तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट, जो भी ऑफर्स चल रहे होंगे सब कुछ ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएंगे। इस तरह से आप unacademy प्लस का Subscription ले सकते हैं। Thank you so much, good night, take care. कल सुबह, कल रा-, कल श-, कल रात को 9 बजे फिर से मिलते हैं यहीं पर। इससे पहले के जितने भी क्वेश्चंस हैं प्लीज अपने आप से कर लेना, ठीक है। क्वेश्चन 37 से पहले के, क्वेश्चन 37 से पहले के जितने भी क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन 37 को तो आप इग्नोर कर दो क्योंकि इसी स्पेशल केस 9 से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 37 इग्नोर कर दो। क्वेश्चन नंबर्स 1 टू 36 प्लीज कल की क्लास में करके, पहले से करके आना, ठीक है। और उसके बाद फिर हम लोग एग्जेम्पशन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलो, thank you so much everyone, take care, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।